मैं बचपन तो मुझे बहुत याद नहीं है, करीब चौथी कक्षा से थोड़ा थोड़ा याद है, उसके पहले का मुझे कुछ भी याद नहीं। चौथी कक्षा से इसलिए कि तब से मैं पाठशाला में जाना और स्कूल में जाना दोनों अलग अलग चीज़ें। पाठशाला मतलब जहाँ जैन धर्म का प्रशिक्षण होता है। वैसे मेरी माँ जो कहती है कि मेरा जन्म जिस दिन हुआ उस दिन गांधी जी की हत्या हुई थी और गांव में तब वो शायद हिंदू महासभा ऐसा कोई रहा होगा, पता नहीं, या आरएसएस भी होगा। तो उन्होंने पेड़े बांटे थे, तो जा करके गांव वालों ने उसका मकान जलाना शुरू कर दिया और फिर ब्राह्मणों के, तो मेरे बाबा वो सब बुझाने के लिए भाग कर गए थे। माँ ये कहती थी ऐसा। लेकिन मेरी माँ जो है ना, वो ऐसे बहुत रेडिकल वुमेन थी, जिसको ही लेडी कह सकते हैं हम, वैसी थी। वो हर धरने में, हर उपवास में, हर मोर्चे में वो नर्मदा बचाओ के माँ मेरी रहती। और वो ऐसी महिला थी कि जो चौथी कक्षा में पढ़ी हुई उसके गांव की सबसे पहली महिला। वैसे वो खुद को उसको बहुत जिज्ञासा, आयुर्वेद का ज्ञान और कला संस्कृति का ज्ञान बहुत था, कसीदाकारी और खाना पकाने में भी सब में वो बड़ी एक्सपर्ट थी। और उसका एक और कहना था कि देखो, जीवन का सबसे बड़ा काम यह है कि तुमको जो विरासत में मिला है ना, वो वसीयत में देना सीखो। तो ऐसी माँ और मेरे पिताजी जो थे वो पहले तो आ, मतलब गोद आए हुए थे हमारे, जहाँ हम गोद आए मालेगांव में। तो मेरे पिताजी जब आए तो दादा तो गुजर चुके थे, यहाँ वाले दादा। तो मेरे पिताजी हमारी बड़ी जमींदारी जागीर थी, वो हमारे दादा जो थे वो राय बहादुर दीवान बहादुर, तो वो थे दीवान बहादुर या कुछ, उनके पास वो पिस्तौल का लाइसेंस और ये सब था। So it was you know very traditional rich family, वो थे, जमींदारी का बैकग्राउंड वगैरह था। बछराज सेठ नाम था उनका। भी आए तो मेरे पिताजी भी बहुत शौकीन आदमी थे, उनके नाइट ड्रेस अलग, दिन के ड्रेस अलग, जूते तो उनके पंद्रह बीस तरह के थे उस जमाने में। वो चार महीना कपास का धंधा करते थे और आठ महीना मौज मस्ती। तो वो ऐसे थे, पर एक बार वो बहुत गंभीर बीमार हो गए और इतने गंभीर बीमार हो गए कि अब चले जाएंगे ऐसे। तो मेरे जो सगे दादा थे वो भी गुजर चुके थे, तो वो मेरी माँ के सपने में आए और उन्होंने बोला कि देखो, तुम अगर रोज यहाँ से आगे जीती जब तक हो, तुम और बाबू पशु पक्षियों का ध्यान करोगे तो मैं समझता हूँ कि ये बच जाएगा। तो माँ ने फिर उठी, उसकी आँख खुली तो रात भर जागी हुई थी। उसने वो रोटी बनाई, कुत्तों को डाली, फिर दिन में मेरे पिताजी ने आँख खोली, फिर उसने सब सुनाया पिताजी को। उस दिन से मेरे पिताजी में क्या बदलाव हुआ पता नहीं। और तब से आखिरी तक उन्होंने ना कोई मौज मस्ती की, ना कुछ किया। उनका एक ही मंत्र रहता था। वो क्या करते थे, रोज सुबह उठते थे चार बजे और जैसे दिन होगा तो फिर वो एक झोली में सब रोटी ले करके और कौवों को कुत्तों को डालते, उनके कंधे पर कौवे बैठते थे, कुत्ते आते थे, बच्चे आते थे तो वो बच्चों को गोली देते थे और गोली देने के बाद वो उससे मंत्र बोलते थे, गांधी शांति, नेहरू शांति, देश नगर घर घर में शांति। ये मंत्र वो उनसे बुलवाते थे। ज्वारी का दाना लेके कबूतर जहां जहां है वहां कबूतरों को दाना डालने जाते। फिर घर पे आने के बाद जितने पागल होते हैं, कोई जिसके घर पे कोई देखने वाला नहीं होता है, ऐसे वृद्धों को जाना, उनको नहलाना, उनको खिलाना, कपड़े पहनाना, ये सब करते थे। माँ उनके साथ रहती थी हमेशा। तो बाबा का बहुत नाम। तो ऐसे पिताजी थे और ऐसी माँ थी और हम लोग पांच भाई, मैं सबसे छोटा हूँ। और विशेष ये है, वो जो मेरी अभी बहन जो है जिंदा, उसके बेटा बेटी ये सब नर्मदा बचाओ आंदोलन से बहुत गहरे रूप से जुड़े। यानी आप लोग जब भी मालेगांव से जाते थे तो आपके लिए खाना, फल लाना, ये सब काम मेरी बहन ही करती। और उसके बेटे, छोटा बेटा तो 25 लोगों को लेकर के सत्याग्रह में आया था, जब वो समर्पण वाला पहला सत्याग्रह था 98 या 99 का, तो वो आया था। फिर वहां से उन्होंने मदद भी बहुत भेजी थी। बड़ा बेटा जो है वो दीदी का जब भी आप लोगों का धरना वहां होता था ना, नासिक आयुक्तालय के सामने होता था धरना, तो आठ दिन हो पांच दिन हो, सब खाने का इंतजाम वो करता। तो वो बहुत प्यार करते थे, छपाई का काम भी कर देता था, तो वो सब ऐसे काम कर देता था। तो एक बड़ी आस्था नर्मदा बचाओ आंदोलन के बारे में हमारे जिले में जो थी ना, खास करके मालेगांव नासिक में, एक तो है कि इस आंदोलन के बारे में शायद ही कोई ऐसा आदमी हो जो नहीं जानता, उसको शायद व्यक्ति का नाम ना पता हो, लेकिन नर्मदा बचाओ बोल दिया तो लोग सब मदद कर देते थे ऐसे ही, यानी एसटी में बैठाने से तो टिकट देने से तो सब कर देते थे। इस वजह से एक वातावरण भी था। तो ये ऐसे वातावरण में हम लोग, माँ पिताजी ऐसे रहे, उसमें हम लोग बड़े हुए। उनको कोई ऐसा धर्म विशेष से लगाव तो था नहीं। हमारे यहाँ हम लोग वैसे तो जैन धर्म में पैदा हुए, लेकिन हमारे यहाँ जैनों के सभी संप्रदायों के साधु आते रहे, जानते थे। हमारा गांव मालेगांव से वैसे तीन किलोमीटर दूर था। 1956 में वो म्युनिसिपालिटी में चला गया।
लेकिन हमारा अपना अलग अस्तित्व अभी तक भी है हमारे गाँव का। अब इधर इधर नष्ट हो गया ग्लोबलाइजेशन के बाद, क्योंकि गाँव में बहुत खेती जो थी वो सब एने हो गई, उसके बाद तो कोई सभी रहा नहीं और राजकीय पक्षों ने भी बहुत गड़बड़ कर दी। हमारे गाँव में गौलियों की बस्ती थी, दाल बनाने वालों की बस्ती थी, राजगोंड बोलते थे। दाल बनाने के हमारे यहाँ छः छः फीट के चक्कियाँ थी, तो ऐसी चक्कियों पर औरतें काम करती थी, वो मैंने देखा हुआ है। ये सब एक इंटरडिपेंडेंट ऐसा एक विलेज रहता है ना पुराना, वैसा हमारा गाँव था। पर वो तो धीरे धीरे नष्ट हो गया। नदी भी हमारी बहुत, हमारी नदी की एक विशेषता है, मौसम बोलते हैं उसको, लेकिन उसका नाम है मोक्ष गंगा। वो सह्याद्री के मांगी तुंगी के पहाड़ों में से निकलती है। तो मोक्ष गंगा का हमको बचपन में पढ़ाया गया था कि उसका पानी ऐसा है कि उसमें हड्डी सबसे जल्दी पिघलती, इसलिए उसका नाम मोक्ष गंगा है। कुल लंबाई जो है ना वो छियासी किलोमीटर ही है, लेकिन उसमें छियासी किलोमीटर में उसमें छत्तीस बाँध बने हुए हैं और उस बांधों का नियोजन वो गाँव वाले करते थे। और एक आदमी होता था जो बाढ़ के समय में बाँध का गेट खोल देता था। एक ही गेट होता था उस बाँध में, उसमें लकड़ी लगी हुई थी और लकड़ी निकाल देता था वो बाढ़ में जाकर भी, पाटकरी उसको बोलते थे, और सब गाँव वाले उसको अनाज देते थे साल भर का। और उस गाँव में उस बाँध का जो पानी है वो जो जिस दो तीन गाँव में जाएगा, उस गाँव में फड़ पद्धति थी। नाम किसी का भी होगा जमीन पर, लेकिन हिस्सा सबका होगा। तो ये जो वाटर सिस्टम है ना, ये हमारे यहाँ के मुल्हेर के राजा मोरेश्वर नाम का एक आदिवासी राजा था, उसने बैठाई। उसने 1200 साल पहले ये बैठाई हुई है पद्धति। अभी भी वो बाँध है सब जगह। एक किस्सा आपको बताता हूँ। परंपरागत हमारा घर जो है वो कांग्रेस को वोट देने वाला था, लेकिन जब इसका आंदोलन हुआ जयप्रकाश जी का और इमरजेंसी आई, तो हमने सबने तय किया। तो मेरा भाई बड़ा समाजवादी है, मुझसे बड़ा जो है वो, और फिर मैं भी जेपी आंदोलन में था, जेपी ने आवाज दी थी, तो हमने जनता पार्टी का काम करना चालू किया था। जिंदगी में एक ही बार मैंने इलेक्शन में काम किया है। और मेरा गाँव जैसा था वैसे निमाड़ के गाँव थे ना, इसलिए मुझे बहुत वो, वो लगाव भी उससे होता था। और दूसरा आप लोगों का मुख्य बात तो ये थी कि आप लोगों का कॉज जो था जिसके लिए आप लोग लड़ रहे थे ना, वो मुझे लगता था कि इस प्रकृति को अगले पीढ़ी के लिए बचाना। तो माँ की बात याद आती थी, विरासत को वसीयत करना, तो इसलिए भी अंदर से बहुत लगता था कि नहीं ये लड़ाई अपनी।
डॉक्टर साहब, आपका गांव, आपके माता पिता वगैरह वो तो आपने बताया, पर एक पूरा टप्पा छूट गया है 87 तक आने तक।
मेडिकल होकर के फिर हमारा ही बैच ऐसी थी कि उसको कंडेंस एमबीबीएस कोर्स मिला, तो मेरे एमबीबीएस में एडमिशन हो गए। डॉक्टर तो हो गए थे, अब इतने पेशेंट है तो चलो दवाखाना डालते, तो दवाखाना शुरू किया। तो पहले दिन से दवाखाना इतना चलने लग गया कि मुझे वो डिग्री के बारे में कुछ आकर्षण रहा ही नहीं। तो फिर दवाखाना इस दरमियान जो जो पीरियड था ना बम्बई का मेरे जीवन में, उसमें और मेरे कॉलेज जीवन में मैंने पढ़ा बहुत मराठी साहित्य, उसका भी मेरे पर बहुत असर रहा। इलस्ट्रेटेड वीकली में पढ़ता था, धर्मयुग पढ़ता था, इसका भी मुझे बहुत असर रहा। आपको एक किस्सा बताता हूँ। हमको एक चीफ गेस्ट चाहिए था फ़ंक्शन के लिए, तो मैं बलराज साहनी को बुलाने गया। तो उन्होंने मुझे कहा कि अरे मैं तो बिजी हूँ उस दिन, उस समय तो सितारे ऐसे ही मिल जाते थे। तो मुझे बोले कि अरे मैं तो नहीं आ सकता हूँ, लेकिन तुम जो बोल रहे हो उससे लगता है कि गोदावरी परुळेकर तुम्हारे लिए ठीक है। वो कम्युनिस्ट थे और उसकी किताब मैंने पढ़ी हुई थी, जेव्हा माणूस जागा होतो। वो किताब जब मैंने पढ़ी, मैं हॉस्टल में था तब मेडिकल में, तो रात को सो गया हो, तो हम टेरेस पर सोते थे। सुबह उठ करके जब मैं देखता तो परल की जो चिमनियां दिख रही थी, तो मुझे लगा वो मिल की चिमनियों से खून निकल रहा है। इतना उस किताब का असर मेरे पर हुआ था। तो मुझे अच्छा लगा गोदावरी परुळेकर। मैं उनके घर गया, लेकिन उनका रहन सहन देखने के बाद मुझे लगा कि अरे ये भी अपने काम के नहीं है। फिर उसके बाद एक बार जनसंघ वाले हमारे यहाँ आए थे, उन्होंने पांच रुपया दिया, हम रसीद उसके सभासद हुए और व्याख्यान सुनने के लिए गए थे अटल जी का। लेकिन उसमें जो लोग बोल रहे थे बाकी के लोगों से मुझे लगा कि ये भी अपने काम का नहीं है। फिर उस समय शिवसेना बनी नई नई, जाम्बोरी मैदान में पहली सभा शिवसेना की थी। लेकिन वहां भी मुझे लगा कि ये जो बात कर रहे हैं ये तो ठीक नहीं है, क्योंकि उसमें मराठी अस्मिता का सवाल था। पता नहीं क्यों, अब मैं उसका विश्लेषण नहीं दे सकता हूं, लेकिन ये कहीं पर मेरा मन नहीं लगा। और कांग्रेस के बारे में तो मन खट्टा ही हो गया था, क्योंकि हमारे आने तक कांग्रेस की बुराइयां बहुत सामने आ गई थी। तो जैसे मैं आया मालेगांव, तो इमरजेंसी शुरू हो गई, किधर आई किधर गई मुझे कुछ पता नहीं, और मुझे कोई असर भी नहीं हुआ उसका, मेरा डिस्पेंसरी शुरू हो गया था। लेकिन तब जयप्रकाश के बारे में छप कर आया और एक चार लाइन आई कि मुझे ऐसे युवाओं की जरूरत है जो देश के लिए समर्पित हो, जो अपनी आय का निश्चित हिस्सा देश के लिए, समाज के लिए देंगे, जो अपने समय का निश्चित हिस्सा देश के लिए देंगे, जो बहुराष्ट्रीय कंपनियों का उत्पाद इस्तेमाल नहीं करेंगे और जो सत्ता की राजनीति में नहीं जाएंगे। और मुझे लगा कि यह आदमी जो बोलता है ये अपने काम की बात है, और मैंने तुरंत पत्र लिखा उस पते पर। उनका जवाब तो कुछ आया नहीं मुझे। तब तक हमारे गांव के और चार युवा पहुंच गए वहां, वो सब सामान्य वर्ग के थे और सामान्य जाति के भी थे, वो सब हम ऐसे पच्चीस साल के नीचे के थे। तो ये गए जलगांव पहुंच गए डायरेक्ट। तो उन्होंने कहा कि अरे तुम्हारे यहाँ से एक डॉक्टर का पत्र आया, उसको जाके मिलो और उसके साथ काम करो। तो आए मेरे पास, तो उन्होंने कहा कि कल मोर्चा निकालना है। हम उस मोर्चे में पांच ही लोग थे। वो इसलिए निकाला था कि मोरारजी देसाई पर किसी ने चप्पल फेंकी थी। तो हमारा ये कहना था कि भाई असहमति हो सकती है, लेकिन पंतप्रधान पर चप्पल फेंकना गलत है। फिर वहां से आने के बाद हमने वाहिनी बनाई, Chatra Yuva Sangharsh Vahini. फिर उसका उद्घाटन करना था। ये नाइनटीन सिक्स सेवेंटी सिक्स की बात है, दो अक्टूबर की शायद, अगर मुझे, क्योंकि पाँच फरवरी सेवेंटी सिक्स में मेरी शादी हुई। उस समय हमारे यहाँ बहुत बड़ी पेड़ी थी, हमारी आड़त दुकान थी। ये मेरे जो दो नंबर का भाई मैं आपको कहता हूँ ना, उसने किया वो सब, यानी सपोर्ट तो सभी का रहता है, लेकिन he is the key person. वो इंटर साइंस पास होने के बाद जब आया तो हमारी परिस्थिति तब तक बहुत गंभीर हो चुकी थी। खेती हमारी एक्विजिशन में जाने का डर था, क्योंकि बगल की खेती वो भाऊ साहब हीरे ने एक्वायर कर ली थी शिक्षण संस्था के लिए, और हम तो किसान थे, और किसान की हालत क्या होती है आप जानते हैं। और पिताजी ने फोर्टी यानी मेरे जन्म के पहले से ही सब व्यवसाय बंद कर दिया था। तो हमने, मेरा बचपन बहुत गरीबी में गुजरा है। वो अमीरी की कथा जो मैंने सुनाई वो पहले की। रेशन का जमाना था, हमको एक किलो डेढ़ किलो शक्कर हम खरीद पाते थे, वो मिलती थी। तो वैसी गरीबी में भी हम लोग जिए। तो मेरा भाई जब इंटर पास होके आया तो एक दिन वो खाना खा रहा था, तो खाने में सब्जी तो किसान के यहाँ बहुत मुश्किल होती है, तो थी नहीं, तो बोला आज मेहनत करके पैसा लाऊंगा, सब्जी लेके शाम को। वो गया मिल में, ऑयल मिल हमारे सामने एक थी, तो बोला कि मुझे काम चाहिए। तो बोले क्या काम करोगे, तुम तो इंटर पास हो, यहाँ क्या काम? बोले सब काम कर सकता हूँ मैं, बाबू सेठ का लड़का हूँ। तो मूंगफली फोड़ने का काम किया, शाम को दो आना लिया, सब्जी लेके घर पे आया। लेकिन उस दिन से उसने तय कर लिया था कि अब अपनी ऑयल मिल होगी। लेकिन उसने इतना व्यापार बाद में बढ़ाया, इतनी मेहनत से बढ़ाया कि आप उसकी, मैं उसकी कल्पना नहीं कर सकता। लेकिन उसने हमको बहुत सुख में रखा और बहुत सुविधा है हमको। यानी मैं बंबई पढ़ता था तो एक रुपया मांगो तो दस रुपया मिलता था। मेरा भाई कॉटन किंग था, मार्केट में भी मालेगांव में किंग था। लेकिन ये करते हुए किसी ने इतना सा अनाज गिरा दिया बोरे से तो वो उसकी कॉलर पकड़ लेता था। पहलवान तो वही बोलता, जानते हो इतना उगाने के लिए किसान को कितना श्रम लगता है। मुझे अभी रोना आ जाता है। किसान के प्रति कुछ, कोई भी कुछ करे तो मेरे, मेरे पिताजी और मेरे भाई, किसान के प्रति कोई जरा भी कुछ गलत बोले या उसको एक्सप्लॉइट करे, मेरे भाई और मेरे पिताजी तो सब उसकी, उसकी कॉलर ही पकड़ लेंगे, फिर वो कुछ देखेंगे नहीं, आगे पीछे जेल में जाना पड़ेगा। तो आपको एक बात बताऊं, अब तो आपको याद होगा, हम, हमको राजघाट से उठाकर उधर डाल दिया था लाल किले के पीछे, और वो नेल्सन मंडेला के हाथ से वो वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स का उद्घाटन होना था, दीदी चले गए थे। तुमने सड़क जाम की थी, पानी नहीं था। श्रीपाद ने और तुमने और हमने सबने, हम बाद में आए थे। सड़क पर तुम सबसे पहले गए थे, मुझे याद है। उस दिन चावल लेने के लिए मंडी में गए थे। तो वहाँ पर एक चावल के व्यापारी ने बोला you know भाई हमारे डॉक्टर साहब है, जगदीश भाई अपने भवरिया वाले। तो उन्होंने कहा, ये डॉक्टर साहब है, कहाँ के है? तो मालेगांव, कहाँ का मालेगांव? महाराष्ट्र का। अरे वो कानमल बछराज को जानते हो? यहाँ तक मेरे भाई का नाम था। इतना नहीं, उसने बहुत सचोटी से व्यवसाय किया। तो ये भी, उसका भी तो एक असर होता है ना अपने पर कि किसान के बारे में कैसे सोचना। तो ऐसे माहौल में बड़ा होते होते, ये पढ़ते पढ़ते और मालेगांव में आया और ये जयप्रकाश के आंदोलन में जुड़ा, वाहिनी बनी। तो फिर तब समाजवादियों का हमारे यहाँ गढ़ था। हमारा गाँव ये पहले समय से 1952 से समाजवादियों का गढ़ रहा है। और गाँव में समाजवादी वातावरण था। मेरे गाँव में पर्टिकुलरली मालेगांव कैंप जो है हमारा, उसको लश्कर बोलते हैं, वहाँ भी और हमारी म्युनिसिपालिटी तो शुरू हुई तब से लगभग मुझे लगता है कि शुरू के कुछ साल रही होगी कांग्रेस के कब्जे में। बाद में वो अभी तक भी समाजवादियों के कब्जे में, ये नाम बदल बदल के इधर उधर होते हैं। तो वो एक परंपरा गाँव में भी एक माहौल रहता है। तो उसका भी एक बचपन में असर रहा होगा इनडायरेक्टली मेरे पर। वो पहले पढ़ा हुआ सारा अहिंसा का ज्ञान, फिर घर के ये संस्कार, किसानों के बारे में ये बच, बचपन में वो निचली जाति के लोगों के साथ भी छुआछूत नहीं, उनके साथ रहना, खाना पीना, इसका एक असर तो आदमी के बनने पर होता है। अब आप आज बोल रहे हैं तो ये सब याद आ रहा है, नहीं तो ऐसा कौन बोलेगा और कौन सुनेगा भी इतना समय। लेकिन ये सब माहौल में मैं बड़ा होते होते जयप्रकाश तक आया, ये सारे सब लोगों के कारण। तो फिर हमने समाजवादियों के कारण सोचा कि क्या काम लेंगे, तो वहाँ एक झोपड़पट्टी थी, उसके सवाल थे। तो वो झोपड़पट्टी में सुविधाएँ नहीं थी, उसका आंदोलन हमने शुरू किया। तो मैं आपको ये बता रहा था कि वाहिनी में रहते हुए हम जो जिस बस्ती में काम कर रहे थे, विस्थापित हो गए थे जो लोग पुलिस कॉलोनी आने के कारण। तो वो जब मोर्चा निकाला था, मैंने आपको कहा एक बार बीच में, तो अखबार वाले ने क्या किया, मोर्चा का वर्णन, खबर तो आई, लेकिन उसने कहीं पर भी हमारे जो लड़के काम कर रहे थे उनका नाम नहीं डाला, और जो प्रस्तावित समाजवादी थे उसका नाम उसमें डाल दिया। तब से मेरे दिमाग में एक साफ है कि ये खबर, ये मीडिया, इसका महत्व उतना नहीं है जितना कार्यकर्ता को जोड़ने का महत्व है। इसलिए मैं वो बहुत उस झंझट में अभी भी नहीं पड़ता हूँ। और दवाखाने में गर्दी बहुत रहती थी, मुझे रोज सौ पेशेंट निकालना होता था, और मेरा बहुत टाइमिंग बस स्ट्रिक्ट, यानी सुबह साढ़े आठ बजे शुरू हो गया, यानी साढ़े आठ बजे, और साढ़े बारह यानी साढ़े बारह, साढ़े बारह को पाँच कम होते तो हम शटर बंद कर लेते थे। तो बाकी सारा समय जो है वो मेरा वाहिनी के लिए ही समर्पित था। तब भी फिर ये काम करते करते भी मुझे एक और था कि बुक बैंक चालू कर दी थी मालेगांव में। तो मैंने पहले तय किया था कि बच्चों को किताबें देना ही अपना काम है। तो वो उससे बच्चे भी मेरे से जुड़े हैं। मतलब एक तरफ़ सेवा का, रचना का काम भी चल रहा था, दूसरी तरफ़ ये संघर्ष का काम भी, ये हमारा शुरू से साथ साथ में था। और फिर ये विषयों को लेकर हम मोर्चे निकालना, धरना करना करते थे। और ऐसे में भी मैं समय निकाल करके शिविरों को जाता था, संघर्ष वाहिनी के शिविर लगते थे। फिर ऐसे हम लोग काम करते करते उस शिविर में ये हुआ कि मराठवाड़ा आंदोलन में हमको कूदना चाहिए, क्योंकि वो नामांतर का और जातीयता के खिलाफ का आंदोलन था। तब हमको वो आंदोलन में हम लोग अड़तीस लोग गए, मालेगांव से मैं लेकर गया। हमने तय किया कि वहाँ तो अटक हो रही है, ऐसा सुना था। तो हम लोग सब जैसे ही बाहर निकले ट्रेन में से पुलिस ने अरेस्ट किया और सबको लाइन में खड़ा कर दिया। तो हम सब छूट गए कि हम औरंगाबाद वेरूल अजिंठा देखने आए। तो वो आंदोलन में हम गए और तो उतने में फिर वो फायरिंग हुई और बहुत हुल्लड़ हो गई। तो पुलिस आई और हमको पकड़ लिया, अरेस्ट करके हमको सबको ले जा करके हरसुल जेल के वहाँ डाल दिया। और वहाँ जब हमको रखा तो वाहिनी वाले सब पकड़ के आए अलग अलग जगह से, तो सब इकट्ठा हो गए वहाँ। वो फिर उन्होंने हमको बस दी और बोला कि तुमको उठा करके ले जा रहे हैं। और वो बस वहाँ से निकली तो हमको नासिक जेल ले गए वो लोग। जेल में गए हम तो तो नासिक में भी हमारा यूनिट मैंने खड़ा कर दिया था तब तक। बस बाहर रुकी तो उन्होंने कहा लड़के यहाँ उतरो, लड़कियों को एरोड़ा जेल ले जाए। हमने कहा नहीं, हम एक ही जगह रुकेंगे। फिर उन्होंने कहा ले जाओ भाई सबको एरोड़ा। तो फिर दूसरे दिन हमको एरोड़ा जेल ले गए। तो एक महीना भर हम लोग एरोड़ा जेल रहे, तो सबके सब। वो बड़ी मजा थी वहाँ। उसमें बाबा आढ़ाव, भाई वैद्य वहाँ थे, हमको एक ही बराक में था। हमारे इसमें बिहार के भी लड़के आ गए थे हमारे वाहिनी वाले, क्योंकि बिहार का यूनिट बहुत स्ट्रांग था, महाराष्ट्र के लोग थे, तो वो जेल का था। फिर वहाँ से आने के बाद जब जेल से वापस आ गए उनासी में हम लोग वापस, तो बोध गया का आंदोलन छिड़ गया। भूमि वो छह हजार या कुछ ऐसी जमीन या साठ हजार एकड़ ऐसी जमीन महंत के पास थी। तो आंदोलन चला बढ़ा, तो वाहिनी के देश भर के लोगों को बुलाया। तो फिर मैंने मालेगांव से दो लड़कों को भेजा। मैं बड़ा यूनिट हो गया था और इतने रोज कार्यक्रम होते तो बड़ा उत्साह था। और वो जयप्रकाश जी की प्रेरणा ऐसी थी ना कि आप बोल ही नहीं सकते। तब भी मुझे लोग कहते रहे जेपी को मुंबई लाया, चलो देखने को। ये चीजों में अर्थ नहीं है, हमको जेपी का काम करना है। तो मैं मुझे कभी लगा नहीं कि बम्बई जेपी आए चलो मिले देखे ऐसा।
फिर अब पैसे लगते थे वहाँ, अब क्या करना चाहिए। फिर हमारे महाराष्ट्र ऑफिस को टाइपराइटर की जरूरत थी, तो फिर मेरे पास वो जब जो भी लगता था मेरे पास मांगते थे। तो फिर मैं मालेगांव में पैसे जमा करना शुरू किया। तो तब तक हमारा काफी अच्छा ये हो गया था कि भाई ये सेवा भी करते हैं, सफाई भी करते हैं और ये ये भी करते हैं। तो पता नहीं क्यों लोग तब से मुझे सर्वोदयी कहते थे, मुझे सर्वोदय मालूम नहीं था। वाहिनी में भी ये सर्वोदयी ऐसे ही कहते थे, पर ये कांग्रेसी नहीं है इसलिए समाजवादी है, ऐसा मैं मानता था। तो फिर नहीं गाना गा गा के चौक चौक में पैसे में झोली फैला के पैसे जमा कर। फिर मैं नासिक सिटी में भी चौक चौक में गाना गा के पैसे जमा करता। एक टाइम दवाखाना करना और एक टाइम ये काम करना दोपहर से नासिक जाके, ऐसा किया। तो अब मैं ससुराल में बहुत रहता नहीं था क्योंकि दवाखाना डूबना नहीं चाहिए बिल्कुल। सार्वजनिक काम के लिए दवाखाना को नहीं गए, मतलब खाड़ा हुआ नागा हुआ तो चले गए, लेकिन निजी काम के लिए मैं नहीं करता था। मतलब मैं, मेरा कहने का मतलब था कि निजी जीवन में मैं बहुत कम समय देता था। लेकिन पता नहीं मेरी पत्नी जो है ना वो पहले से ही शायद ऐसे स्वभाव की है, इसलिए मुझे ऐसी पत्नी मिली है जो भाग्य से ही बहुत कम कार्यकर्ताओं को मिलती। यानी शी वो इतनी समर्पित है ना कि उसने कभी आज तक मुझसे ये नहीं पूछा कि तुम क्या कमाते हो, किसको देते हो, कपड़े कभी मांगे नहीं, कभी गहने पहने नहीं। फिर मैंने टायर की चप्पल पहनना शुरू किया, वो सूट वगैरह थे वो भी दान में दे दिए फिर आ, लोगों को। तो फिर एक बार हमारे घर के लोगों ने हमको बैठाया और उन्होंने कहा कि तू क्या हमारी इज्जत खाक में मिलाएगा, ये टायर की चप्पल तू पहनता है और ये ऐसे कपड़े तू पहनता है, सादा रहता है। तो फिर मेरी माँ ने रात को दो बजे तक मीटिंग चली, मेरी माँ ने कहा कि देखो वो जो कर रहा है ना उसका आचरण जो है वो अपरिग्रह का आचरण है, और हम अगर पाठशाला सुराना भाई का कथन अगर मानते हैं तो हमको इसको विरोध नहीं करना चाहिए। बस उतनी एक बार हुआ था। दूसरे दिन क्या हुआ कि मेरा भाई की स्कूटर पंक्चर हो गई रास्ते में, वो स्कूटर कुछ खराब हो गई, वो रुका हुआ था। तो दो महिलाएं जा रही थी, तो महिलाएं आपस में बात कर रही थी, तो वो बोल रही थी अरे काय को इधर उधर जाती है, वो सुगन डॉक्टर है ना, उस क्या जानेगा, वो फुकट तुमको बगैर कारण का इंजेक्शन नहीं देगा, बगैर कारण के दवा नहीं देगा, चार्ज नहीं लगा। तो मेरे भाई ने वो सुना। तब से मेरे भाई ने आज तक मुझे कहा नहीं कि तू इतने कम पैसे क्यों लेता है, क्या है क्या नहीं। और वाहिनी में फॉर्म भर दिया था कि इतना पैसा देंगे तो मैं 67% मेरी इनकम का मेरे घर में फैमिली में दे देता था, यानी भाई के पास, और 33% जो है वो मैं संघर्ष वाहिनी को मेरी इनकम देता था खुद की। फिर हमारे यहाँ लोग आते थे, रहते थे, खाना खाना व्यवस्था तो घर के लोग सब करते थे, और तुम्हारी भाभी भी मतलब शशिकला भी सबका आनंद से करते थे ऐसा। हमारे घर में ऐसा कुछ डोमिनेंसी का वातावरण भी नहीं था, और बहुत सादा खाना रहना, खुद पर खर्च कम करना, यही सब संस्कार थे। और इस दरमियान फिर मैं तीस साल का हो गया तो वाहिनी से बाहर हो गया।
तो जैसे वाहिनी से बाहर हुआ तो हमारे गांव में सेवा दल था ना, वो टूट गया था। वाहिनी से बाहर मतलब मैं वाहिनी का अधिकृत सभासद नहीं रह सकता था। तब हमारे यहाँ तो टीम थी तो उसको मैं पूरा काम तो मैं ही करता था, सपोर्ट करता था। तो और सब हमारा एकदम ऐसा भाईचारा था, कोई लीडर है ऐसा लगता ही नहीं था, परिवार था एकदम। और ज्यादातर लोग उसमें शोषित वर्ग के थे मेरे साथ, और चर्चाएं बहुत अच्छी होती थी हमारी। तो वो जैसे ही मैं तिसोत्तर हुआ तो गांव के वो समाजवादी पुराने सब लोग थे, उन्होंने कहा कि इसको सेवा दल का अध्यक्ष बना दिए। ये एटी टू की बात है। तो मैं अध्यक्ष हुआ तो मैंने पहला शिविर कर लिया और युवा जुड़ गए। फिर हमारे यहाँ शाखाएं शुरू हो गई। हमारे यहाँ रोज शाम को जैसे शाखा शुरू होती है, बच्चे जमा होते हैं, खेलते हैं, उनको प्रबोधन होता है। तो वो सेवा दल का इतना काम बढ़ गया तो उसमें से सैकड़ों बच्चे गांव के हमारे साथ जुड़ गए। मतलब कोई मोर्चा निकालना हो, कुछ करना हो तो हमको कोई जरूर नहीं पड़ती, एक सीटी मारे की हजार पांच सौ लोग तैयार। और फिर गांव में वातावरण भी बन गया था। इस दरमियान क्या हो गया था कि जो सबसे बड़े परिवर्तनकारी जैन संत थे आनंद ऋषि जी, उनके व्याख्यान में मंडप को आग लग गई थी मनमाड़ में, बहुत लोग जल गए थे। तो तब मैंने वॉर फुटिंग पर मेडिकल हेल्प का काम किया था। तो उससे ये जो एलाइट वर्ग में भी मेरी एक छवि बन गई थी। तो वो जो मैंने मेडिकल वॉर फुटिंग पर काम किया वो भी था, अब मेरी छवि भी बन गई थी कि ये गरीबों का डॉक्टर है। तो वो उस वजह से गांव के बहुत लोग मुझसे जुड़ गए थे, तो मेरे ये सब कामों में मदद करते थे। इसका ये लाभ हुआ कि वो जब मैं सेवा दल का अध्यक्ष हुआ ना, तो सब लोग आने लगे, दलित शोषित वर्ग के भी, एलाइट वर्ग के भी बच्चे जो चौथी में है, दूसरी में है वो, और वो ही बड़े होकर के उन्होंने ही मालेगांव का यूनिट नर्मदा बचाओ का जो सशक्त हुआ उसके पीछे वो सब काम था। फिर उस दरमियान हम तिसत्तर हुए तो एक शिविर हुआ कि अब आगे क्या करना चाहिए नागपुर में। तो वहां पर वसंतराव पलशीकर से पहली बार मुलाकात हुई और वहां पर वसंतराव जो है उन्होंने सूक्ष्म हिंसा और स्थूल हिंसा का भेद, मुझे प्रश्न था तो हम निजी ऐसे गप्पा मारते बैठे थे तो समझाया उन्होंने मुझे। इसलिए वसंतराव ऐसे मायने में जो मेरे प्रातस्मरणीय लोग हैं उसमें है। और तब से फिर उन्होंने मुझे कई आइडिया दी कि संगठन कैसे करना, क्या करना। तो फिर मैं, हम उस समय अपना एक बुलेटिन चालू किए थे, दल प्रवाह नाम का। और फिर चंदा उगाई के भी अनेक अनेक प्रकार हम करते थे और हर महीने सेवा दल के लिए पैसा जमा होता। तो इतना नाम हो गया ना, तो वाहिनी के समय में भी हमारे यहाँ बहुत शिविर होते थे और सेवा दल में भी बहुत शिविर होने लगे। तो वाहिनी के समय भी राष्ट्रीय लेवल पर हमारा नाम था, जिसको बोलते हैं ना कि सप्लाई सेंटर बड़ा और अपने घर है जैसा। बीमार पड़ जाते थे कार्यकर्ता तो वहां आना रहना, उनकी ट्रीटमेंट करना, उनके कपड़े लत्ते का देखना, उनके खाने पीने का, एक्टिविस्ट लोगों का। तब तक ये समझने लग गया था फुल टाइमर क्या होते वगैरह।
तो लोग भी बहुत भरोसा करते थे और मालेगांव में लोग पैसे भी बहुत हमको तब से देते थे। तो फिर हमारा सेवा दल में भी राष्ट्रीय स्तर तक भी मैंने काम किया और वहाँ भी बहुत हमारा काम हुआ। एस एम जोशी भी हमारे यहाँ आए। यानी आदमी बनता है तो अकेले नहीं बनता, किस किस का उसमें कैसा सहयोग होता है। इसलिए कभी ऐसा लगता नहीं था कि हम कुछ कर रहे हैं, हम नेता हैं। तो ये भावना नहीं होने से वो पारिवारिकता थी हमारे में सब, कोई किसी को। और फिर मैं कमाता था तो ये जो बच्चे थोड़े बड़े हो रहे थे तो किसी को फोटोग्राफी का शौक था तो किसी को कैमरे के लिए पैसा दिया, किसी को बर्तन का फेरी का काम करना था तो उसको हथगाड़ी के लिए पैसे दिया, तो वो सबने मेरा पैसा लौटाया। और अभी उसमें से अधिकतर बच्चे जो है वो पूरी तरह से स्वावलंबी है। वो थे झोपड़पट्टी के तो उनके अपने पक्के मकान बंगले हो गए, किसी के पास तो गाड़ियां हो गई है, कोई बड़ा फोटोग्राफर हो गया, कोई बड़ा बर्तन वाला हो गया, किसी का बड़ा होटल हो गया। पर अभी भी वो मुझे मदद करते हैं, मानते हैं सब। कोई रेशन दुकान का सप्लायर हो गया, उनको जीवन में एस्टेब्लिश करने का भी काम किया। तो उससे उनको आज भी सेवा दल के, राष्ट्र सेवा दल के प्रति और वाहिनी के, जेपी मूवमेंट के प्रति, सर्वोदय के प्रति बड़ी आस्था है। उनमें से कई बच्चे अभी भी सर्वोदय सम्मेलन में भी आते हैं। तो ये सब रचना का काम, इस तरह का पारिवारिकता का काम, ये सब आगे बढ़ते बढ़ते क्या हुआ, बयासी में जमुना बहन हमारे जीवन में आई। जब सेवा दल का अध्यक्ष हुआ तभी की बात है ये। वो खादी की साड़ी पहने हुए दुबली छत्तीस किलो की महिला थी, बोली कि हम गोरक्षा का काम शुरू कर रहे हैं, तुम आओगे कि नहीं? तो मैंने कहा नहीं, वो सांप्रदायिक लोगों का काम है, मैं नहीं आऊंगा। और वो बाबा हिंदुत्ववादी है, विनोबा आपका। तो उन्होंने कहा ठीक है, लेकिन आने में क्या दिक्कत है, कैसे आपकी साथ दे सकते हैं हम, हम तो सब स-, हिंदू मुसलमान को साथ में लेके चलने वाले लोग हैं। तो उसने कहा कम से कम नींबू पानी पिलाने आओगे? तो मैंने कहा देखूंगा, दवाखाने में फुर्सत रहेगी तो आऊंगा। तो बोले किसी को भेजोगे? फिर मैंने कहा कि चलो अभी माँ से बात करते हैं, पत्नी से बात करते हैं, सबसे घर में बात की। तो पहले तो मेरे घर के लोगों को भेजा हमने। अब लोग तो इसके बीच जमुना बहन हमारे घर पर पहुंची और उसने सबसे बातचीत की हमारे लोगों से। हमारे सामने एक मोहम्मद साहब कुरैशी रहते थे, उनके साथ बातचीत की और एक मोर्चा निकाला। तो फिर अब मोर्चा निकल गया, वो सबसे मिल ली हमारे सब साथियों से, तो साथी भी आ गए, तो मुझे भी सहभागी होना पड़ा, तो मैं सहभागी हो गया उसमें। वो बड़ा मोर्चे से हम लोग वहां गए और गांधी पुतले के पास सत्याग्रह के लिए बैठे। बाईस दिन सत्याग्रह चला। बाईस दिन में गांव-गांव से भजनी मंडल आते थे। कसाई समाज के लोग भी हमारे साथ उपवास में बैठे। बाई बड़ी जबरदस्त और महिला थी। उसमें मैंने एक किताब पढ़ी विनोबा की, एक शिष्य की, कालिंदी ताई की, और फिर मेरा गोरक्षा के बारे में सब भ्रम टूट गया। फिर मैं गोरक्षा के काम में इतना जुड़ गया, इतना जुड़ गया कि अभी भी लोग मुझे ज्यादातर गो सेवक के नाम से जानते हैं। तो वो भी एक माहौल गांव में बन गया कि पाँच पाँच सौ गाय पकड़ना, फिर व्यापारियों का साथ में आना, सैकड़ों व्यापारियों की सभाएं होना, ये सब हुआ। अब ये जमुना बहन जीवन में आई ना तो सर्वोदय कब घुस गया पता ही नहीं चला।
तो वो मुझे ले गई महाराष्ट्र के सर्वोदय सम्मेलन में। मैं वहाँ गया तो वो लोग चरखा काट रहे, प्रार्थना कर रहे हैं और नांदेड़ में सम्मेलन था, कुछ सत्तर अस्सी लोग थे। मैंने वहाँ भाषण ठोक दिया, इससे कैसे क्रांति होगी, तुम्हारी प्रार्थना और कताई से क्या होने वाला है। और बहुत मतलब उन पर टीका मैंने की, सब शांति से सुन ली उन्होंने, किसी ने कोई प्रवाद नहीं किया। और रात को तो मुझे दूसरे दिन डिस्पेंसरी, तो मैं तो रात को आ गया वापस नांदेड़ से। आठ दिन के बाद मुझे एक पत्र आया कि आपको महाराष्ट्र की कार्यकारिणी में निमंत्रित लिया गया है। वो ये मटकर जी की और बंग साहब की नजर थी, ऐसा मैं आज समझता हूँ कि उन्होंने मुझे ले लिया। फिर अब कार्यालय बनाना था तो हमारा ही एक बाड़ा पीछे था, वहाँ एक रूम थी और वो ऐसी पतरे की शेड के जैसी, उसमें फिर हमारा सर्वोदय का ऑफिस शुरू हुआ। वो फिर जमुना बेन बहुत स्ट्रिक्ट महिला थी, तो उसके बारे में तो मैं जितना आपको बताऊं कम है, क्योंकि वो जीवन का उद्देश्य यानी टेक्स्ट मैंने समझा, उसका अर्थ समझा सुराणा बाई से, प्रेरणा माँ से मिली, सुराणा बाई से टेक्स्ट सीखा, लेकिन टेक्स्ट एक्सप्लोर करके उसको सामूहिक बनाना अहिंसा को जमुना बेन की वजह से। तो ऐसा वो प्रवास शुरू हुआ। तो वो शामराव पाटिल थे ना, जमुना बेन बहुत प्रयोग करती थी हम पर। फिर वो सत्याग्रह में मुसलमान लोग, बाईस मुसलमान सत्याग्रह में हमारे साथ बैठे थे। फिर वो सत्याग्रह पूरा हुआ, फिर गाय अड़ाना, गायों को वो बांट देना, ऐसा बहुत काम चला। फिर किसानों को गायों को बांटना, फिर पांजरापोल हमने वो बंद पड़ी थी यानी चल नहीं रही थी, वो हमने कब्जे में की, वहां गायों को रखना। फिर पांजरापोल की कई जमीन पता चली कि 110 एकड़ है, वहां पर गए, उसको कब्जे में लिया, उसमें डेवलपमेंट करना, इस सब में मैंने बहुत समय दिया। इधर सेवा दल भी हमारा चलते रहा, ये मतलब वाहिनी भी चलते रही। 84 में मेरा अध्यक्ष पद छोड़ दिया मैंने सेवा दल का, लेकिन मुख्य भूमिका जैसे होती है ना परिवार में, वो मेरी रहती ही थी हमेशा तक। और सेवा दल के सब बड़े बड़े दिग्गज लोग मेरे साथ गांव का पूरा सफाई करने के काम में रहते थे। तो एक पूरे गांव में जैसा माहौल, फिर मालेगांव भी पूरा जुड़ गया, संगमेश्वर जुड़ गया, जहाँ सेवा दल जहाँ बहुत एक्टिव था, क्योंकि ये तो जुड़ना, लोगों को जुड़ाना अपने हाथ में होता है। तो वो सब जुड़ गए, उनको मैं हमेशा आगे करता रहा कि भाई एक तो ये मेरे मन में हमेशा रहता था कि हम किसी की बनाई जमीन पर ही खड़े रहते, तो आदमी तो किसी जमीन पर ही खड़ा होता है, तो जमीन का ऋणी तो हमेशा होना चाहिए। तब एक ये सब काम करता तो मैं एक तरफ सेवा दल का और एक तरफ सर्वोदय का। फिर ऐसा ये करते करते हमने वाहिनी के साथ साथ गांव में एक वाचनालय शुरू किया, वो पुस्तक पेढ़ी के साथ। और हमारा वाचनालय 1849 में मेरे गांव में वाचनालय शुरू हुआ था, वो बंद हो गया था, वो हमने फिर से उसको जीवंत किया था, तो वो भी लोगों को बहुत अच्छा लगा था। तो ये पुस्तक पेढ़ी, ये वाचनालय, और फिर गांव में ओपन स्पेसेस निकली, क्योंकि गांव तब तक डेवलप होने लग गया। तो एक ओपन स्पेस हमने म्युनिसिपालिटी से मांगी, वहां हमने व्यायामशाला शुरू की, तो कुछ उस तरह के भी लड़के मिल गए। तो हर एक क्षेत्र में मतलब हम ऐसा काम करते रहे।
फिर वहाँ से आगे चलते चलते ये सर्वोदय के मूवमेंट में जब मैं हुआ तो 84 में हमने महाराष्ट्र का सर्वोदय सम्मेलन मालेगांव में किया। उस जमाने में महाराष्ट्र के सर्वोदय सम्मेलन को करीब मुझे ख्याल है कि बत्तीस चौंतीस हजार रुपया खर्चा आया, जो जमा करना वैसे बहुत मुश्किल था। और मीटिंग हुई और लोगों ने पैसा दिया, तो वो इतना अप्रतिम सम्मेलन हुआ। तो उसमें कहीं पर भी सेंट्रलाइज इंडस्ट्री का कोई प्रोडक्ट इस्तेमाल नहीं हुआ, जैसे शक्कर भी नहीं, जलेबी भी गुड़ की बनाई, घी भी गाय का इस्तेमाल किया, ये सब हमने बहुत ये किया था। तब बंग साहब भी वहां आए थे। तो महाराष्ट्र में कार्यकर्ता को जोड़ने में, जैसे मैंने यदु काका का नाम समाजवादियों में था, वैसे सर्वोदय में बंग साहब, और बंग साहब के बाद मटकर। तो फिर मैं बढ़ते ही गया, फिर सर्वोदय में मेरा काम, फिर प्रांतिक पातली पर भी मैं रहा। तो ये हमारी और जमुना बहन की यात्रा चालू रहती थी। फिर बहुत कार्यक्रम जमुना बहन सर्वोदय के करती थी। फिर पदयात्राएं शुरू हो गई। इस दरमियान शेतकरी आंदोलन चालू हो गया था शरद जोशी का। तो हमारे ज्यादातर वाहिनी के तिसत्तर साथी उसमें चले गए। पर मुझे पता नहीं क्यों शुरू से लगता है कि आदमी बराबर नहीं है, तो मैंने कभी वो बिल्ला नहीं लगाया उसका, और मैं एक भी उसकी सभा में नहीं गया। एक एक लाख की सभा मेरे गांव से तीस किलोमीटर पर हुई, लेकिन मुझे उसका अट्रैक्शन नहीं हुआ। ये लोग सब आते थे विदर्भ से, मराठवाड़ा से, रुकते मेरे यहाँ थे और उस सभा में जाते थे। लेकिन मुझे लगता था कि आदमी क्रांतिकारी विचार भले रखता हो कोई भी आदमी, लेकिन उसका आचरण वैसा नहीं होगा तो नहीं रख सकते। लेकिन मुझे भीतर से लगता था कि ये वो किसान आंदोलन संपूर्ण परिवर्तन की तरफ जो जाना चाहिए, वो इसके बात में दम नहीं है। पर मैं इनकी पूरी मदद करता था। वो शरद जोशी के एक किताब छपी थी क्रांतिकारी शेतकरी योद्धा, तो वो भी मैंने छाप कर दी थी और बहुत मदद करते थे। लेकिन मैंने नहीं किया। फिर हमने अपनी सर्वोदय की किसान आंदोलन की यात्रा निकाली, शेतकरी आंदोलन नाम रखा उसने, हमने शेतकरी संगठन ने। पंद्रह दिन मैंने भी पदयात्रा की। फिर ऐसे में बंग साहब के कार्यक्रम, महाराष्ट्र के कार्यक्रम लगते थे। फिर एक बंग साहब की बड़ी पदयात्रा निकली, तो मेरे पास पूरा उत्तर महाराष्ट्र का काम था। अब इस दरमियान शिविरों में, सम्मेलनों में प्रबोधन भी होते रहता था। फिर इधर सेवा दल के कारण यदु काका के भी कार्यक्रम आते थे, तो उसमें वृक्ष दिंडी का कार्यक्रम था। फिर वो भी हमने बहुत पूरा किया, उसका भी बहुत नाम हुआ। फिर पेड़ लगाए गांव में, तो वो भी एक नई बात थी उस जमाने में, पेड़ लगा रहे, पर्यावरण की बात नई नई आई थी। और यदु काका का व्याख्यान होना बहुत बड़ी बात थी। वो बहुत महाराष्ट्र में प्रसिद्ध वक्ता और लेखक माने जाते थे। अब इतना बड़ा आदमी इसके यहाँ आकर रहता है, बंग साहब जैसा आदमी है, तो लोगों को वो भी है ना, एस एम जोशी इसके घर आते हैं, तो लोगों को बड़ा वो रहता था। तो यदु काका के कारण मैंने पहली बार लिखना सीखा। उन्होंने कहा कि लिखो साधना में। फिर साधना में मैं लिखते रहा, वो भी साधना में छपा था। तो साधना में पहले से काका के कारण मेरे लेख आते रहे, तो साधना में भी अपना एक, एक पढ़ने वाला बड़ा वर्ग है ना, तो उससे था। और सेवा दल के कारण पूरे महाराष्ट्र में नाम था, तो लोग आते आते थे, पन्नालाल जी सुराना, ये वो सब।
शाखा में जाना, फिर वो हमारा एक ड्रेस कोड रहता है शाखा का, खाकी पैंट, सफ़ेद शर्ट और गांधी टोपी, वो सब पहनना। पांच पांच सेवा दल की शाखाएं चलती थी। तो ये सब माहौल ऐसा भरा हुआ एकदम, उसको मराठी में बोलते हैं रसरसित, ऐसा वो माहौल गांव का था। फिर ऐसे ही चलते गया। उसके पहले सत्तासी में बंबई में हमारा सर्वोदय समाज का सम्मेलन था, तो फिर वहां पर निवास व्यवस्था पांच हजार से करीब देश के लोग थे और पांच सौ के करीब विदेशी लोग थे। तो मैं तीस लड़कों को लेके मालेगांव से पंद्रह दिन पहले निवास व्यवस्था के लिए बोरीवली में गया था। तो ऐसे फिर वो सत्तासी का सम्मेलन, अट्ठासी का ये पिंपलनेर का सम्मेलन, ऐसा काम आगे बढ़ते बढ़ते गया। नव्वद, इक्यानवे, बयानवे में फिर और भी आलंदी वगैरह सम्मेलनों में जाता रहा। लेकिन ऑल इंडिया के सम्मेलन में मैं सिर्फ बम्बई में ही गया, मुझे याद नहीं पड़ता है कि मैं दूसरे किसी राज्य में गया होगा। मेरा एक पहले से मानना है कि अपने जितनी मर्यादा है वो कार्यक्षेत्र अच्छे से अच्छा करें, फिर दूसरे कार्यक्षेत्र में जाएं। फिर नाइन्टी टू या नाइन्टी वन में जमुना बहन महाराष्ट्र प्रदेश सर्वोदय मंडल के अध्यक्ष हो गए। वो, वो देश में पहली महिला थी जो अध्यक्ष हुई सर्वोदय में किसी प्रदेश की। तो हमारे यहाँ चरखे आए, खादी भंडार आया, तो हमने खादी भंडार शुरू किया। पचहत्तर चरखे हम चलाते थे। तुम्हारी भाभी जो है वो सब वो हफ्ते का बाजार करना बोलते हैं उसको, मतलब गुंडी गिन कर लेना और पैसे देना, तो वो वो करती थी। संजय जोशी मदद करते थे। संजय जोशी का और मेरा रिश्ता जो है ना, वो आ, मतलब एक सखा का रिश्ता है, कृष्ण अर्जुन के जैसा। तो ये संजय जोशी इनको लेकर के आगे बढ़े, तो मैं काम में से थोड़ा थोड़ा छूटते गया। इस दरमियान ही बयासी में मेरे जो शिक्षक थे जिनसे मैंने इंग्लिश सीखा, देवरे सर, उनका बेटा जो था उसका डीएचएमएस में नंबर लग गया। उसका वो जो बाहर डॉक्टर मैंने कहा, तो वो पूछते थे अब छुट्टी में क्या करना, यहाँ रहेगा, तो वो डिस्पेंसरी में रहता था। धीरे धीरे वही असिस्टेंट हो गया और अब वही दवाखाना चलाता है। अब तो ऐसी स्थिति है कि लोग उसको बरंथ डॉक्टर नाम से जानते, मुझे नहीं जानते। अभी की बात है, पिछले दिवाली पर मैं दवाखाने में गया तो हमारा भी कंपाउंडर नया आया हुआ होगा तो उसको मालूम नहीं था। तो मैं गया तो उसने कहा कि आपका नाम लिख दो इसमें, वो रजिस्टर में जाते से पेशेंट को नाम दर्ज करना पड़ता है। तो उसने हंसकर उसको कहा कि अरे वो बड़े डॉक्टर है। तो ऐसे अभी मैं रिक्शा से उतर जाता हूँ तो वो लोग पूछते हैं बाबा कहाँ जाना है, तो उनको कहना पड़ता है बरंथ डॉक्टर के यहाँ जाना है। तो बोलते हैं अरे ऐसा बोलो ना वहाँ जाना है तो कैंप में जाना है। तो नाम तो जानते हैं नई पीढ़ी में भी, लेकिन यही वो ऐसा नहीं, क्योंकि मैं नर्मदा बचाओ में आया तब से बाहर ही हूँ, यानी नाइन्टी एट से।
नाइन्टी थ्री से, सॉरी, नाइन्टी थ्री में मैं फुल टाइमर हुआ। तो तब से बाहर ही हूँ तो अब एक पीढ़ी गुजर गई ना। और फिर उसके बाद जब बाई अध्यक्ष हुई तो मैं महामंत्री हुआ। और एक आदमी का ऐसे जीवन में, जैसे मैंने आपको शरद जोशी का बताया, वैसे उस समय राजीव दीक्षित का बहुत बोलबाला था। और राजीव दीक्षित को लेकर के और बंग साहब और पेंटे जी की पूना के कॉलेजेस में मीटिंग थी और वो उस दिन मीटिंग में, सम्मेलन के मीटिंग में, सम्मेलन में नहीं थे महाराष्ट्र के। तो मुझे ठीक नहीं लगा, मैंने आने के बाद बोला तो उन्होंने बोला, अरे बहुत बड़े बड़े कार्यक्रम लिए, ऐसा ऐसा, कल देखो पूरे पूना का तुम्हारा हॉल भर जाएगा, तिलक सभागृह, और सब जगह वो रे, रेनॉल्ड के पेनों का होली हो रही है, कोलगेट की होली हो रही है। हमने कहा ठीक है। दूसरे दिन समापन बाई अध्यक्ष हो गई तो वो चार्ज हैंड ओवर करना मट करके बाई से, तो वो समापन का कार्यक्रम था और संचलन मैं महामंत्री था तो मेरी तरफ़ आया। और वहां पर राजीव दीक्षित ने कुछ भाषण किया। मैंने देखा कि पूना का कोई पिच्चू भी उसमें आया नहीं था और ना कहीं होली हुई थी कोलगेट की और उसकी। और वो उसने जो भाषण दिया ना तो मुझे तभी लगा कि ये आदमी ठीक नहीं, I don't know भाई। और उसने जो बोला वो मैंने अपने संचलन के भाषण में पूरा उसका प्रत्युत्तर दे दिया। उसके बाद भी वो मालेगांव आया था, मैंने उसकी एक दो सभाएं की थी, लेकिन बाद में मुझे लगा नहीं, भगवान ऐसे लोगों को मुझसे अपने आप ही दूर रखते हैं। शरद जोशी के साथ भी मैं सात दिन बैठा था, सात दिन तक हमारी चर्चाएं चली थी, क्योंकि वाहिनी ही वहां सब पूरा मुख्य रोल, शेतकरी संगठन का ब्रेन अगर कोई होगा तो वाहिनी थी, क्योंकि बना बनाया संगठन था ना, दूसरा तो कोई संगठन था नहीं। बोलने वाले, लिखने वाले, सोच रखने वाले क्रांतिकारी वही लोग थे। चंद्रकांत वानखेड़े है, अमर हबीब है, शेखर सोनाकर, ये सब हमारे ब्रेन लोग थे, सुधाकर जाधव है, तो वो बहुत करीब थे। लेकिन तब भी सात दिन रहने के बाद भी ना मुझे लगा ना ये नहीं लगा। जैसा आपके यहाँ आ गए तो मुझे लगा ना कि नहीं अपने घर आ गया हूँ नर्मदा बचाओ में, वैसा मुझे वहां कभी लगा नहीं कि इसको नेता मान ले। जैसे हमने आप लोगों को नेता मान लिया, दीदी को नेता मान लिया, वैसा वहां मुझे कभी लगा नहीं। जम जमुना बहन को नेता मान लिया, वैसा मुझे कभी लगा नहीं ये लोगों के बारे में। हालांकि वो तो आंधी के जैसे वो लोग आए थे एकदम, लेकिन मुझे कोई उसका असर नहीं हुआ था। तो ये सब हुआ। फिर बाई अध्यक्ष हो गई बाई, और हमारा कार्यालय एकदम 24 घंटा कार्यालय खुला, लिखना और सब पत्रिकाओं के ग्राहक बनाना और ये साम्ययोग के ग्राहक और ये सब बहुत चलता था हमारा। फिर हमारा एक केंद्र ट्रेनिंग का वो भी था, गोरक्षा का देवनार सत्याग्रह, उसको पैसे भेजना, उसको सब मदद करना, ये सब हम लोग काम करते थे। तो वो गोरक्षा सत्याग्रह के लिए मिलने को बाई जाने वाली थी कराड़ से। बाई वहां से गई, कुछ पता चला कि भूदान की जमीन का मसला हो गया है, तो बाई गई वहां बुल्ढाना जिले में, वो सतपुड़ा में। और आते समय मई महीना था, कड़ी धूप थी एकदम, इकतीस मई की तारीख ऐसी कुछ थी। और बाई एक मोटरसाइकिल पर पीछे बैठी थी वहां के कार्यकर्ता के, वो सामने से ट्रक आई और उसने गाड़ी नीचे उतारी। फिर चढ़ाने गए ना तो वो गाड़ी स्लिप हो गई, बाई गिर गई पीछे और बाई वही बेसुध हो गई। फिर एंबुलेंस में डाला, वो मालेगांव की तरफ बढ़ रहे थे अच्छे डॉक्टर को दिखाने के लिए या नासिक बम्बई ले जाए, तो रास्ते में बाई खत्म हो गई। फोन आया मुझे, मैं दवाखाने से उतरा, वो दवाखाने से उतरा ना नंदिनी ताई, उस दिन से आज तक मैं दवाखाने में चढ़ा ही नहीं वापस। मैं अपने आप फुल टाइमर हो गया एक जून उन्नीस सौ तिरानवे, तो मैं अपने आप फुल टाइमर हो गया। तो मैं समझता हूं कि बाई ही उसका अधूरा काम मुझसे करा ले रही अभी भी। उससे क्या क्या नहीं सीखा जीवन में आप मुझे पूछे तो वो तो मतलब अगर जीवन में माँ और सुराणा बाई के बाद किसी का नंबर है तो वो जमुना बहन का है, ऐसी महिला थी। और वो बाई गुजर गई और मैं अनायास ही उतर गया। तो ये सब बातें ऐसे चलते रही, अब रुक जाते हैं थोड़ा। तो 98 में वो जब डिसीजन आया ना सुप्रीम कोर्ट का, उसके बाद फिर आप लोगों की कमेटी बैठी होगी और आपने कुछ निर्णय किया उसमें, तो मतलब मैं यूजुअली आपके वो निर्णय प्रक्रियाओं में मैं नहीं रहता था, तो इसलिए बाद में पता चला कि ऐसी ऐसी यात्रा तय हो गई है। तो फिर वो यात्रा आने वाली थी, तो धुलिया से नासिक तक उस यात्रा का सब मुझे देखना था और तब तक मैं पूरा इन्वॉल्व हो गया था। तो फिर मालेगांव में मैं आया और मालेगांव में एक मीटिंग की। हम सब जब भी कुछ कार्यक्रम लेना होता तो गांव के सब लोगों को बुला के मीटिंग कर देते। तो मीटिंग की और मेरा एक दोस्त है बचपन का, सुभाष अग्रवाल, तो उसको हमने उसका स्वागताध्यक्ष बनाया। और फिर गांव में से सब इतने लोगों का खाना जमा करना और ये स्वागत कैसे करना, नगराध्यक्ष आएंगे और निहाल अहमद आमदार थे वो आएंगे, ऐसा सब तय हुआ। फिर यात्रा कौन से रूट से लाना क्या, तो वहाँ पर एक दत्तानी परिवार है, उनकी एक सुख सागर नाम की होटल है, वो हमारे लिए हमेशा खाली रहती है। तो वहाँ पर ये उसके टेरेस पर हमारी मीटिंग हुई और जोरदार स्वागत समिति बनी। और फिर आपकी यात्रा आई तो उसमें बहुत सारे ट्रक थे, मेरे ख्याल से तीस से ज़्यादा के ट्रक थे। और सब लोग फिर गांव के बाहर हमारे आमदार आपके स्वागत को आए और वो ये मोटरसाइकिल थी कितनी उसके यात्रा के साथ, वो फिर हम लोग वहाँ पर यात्रा के स्वागत में वो आमदार आए और नगराध्यक्ष आए, उन्होंने सबने स्वागत किया और फिर वहाँ से यात्रा पैदल चली। तो हमने घुमाया बहुत ज़्यादा आपको, तो थक गए थे वैसे तो लोग, लेकिन वो पाँच छः किलोमीटर घूमने के बाद गांव में एक बहुत वातावरण बना, क्योंकि मेरे ख्याल से करीब दो हज़ार से भी ज़्यादा लोग उस यात्रा में थे।
और सब दूर पैदल चले, आप लोग भी थे, दीदी भी थी और आलोक सिल्वी, ये सब लोग थे, निमाड़ के सब लोग थे जिनको मैं जानता था, अपने रान्या और ये नूरजी और वनका और ये सब लोग थे, पिंजारी बाई, उल्या पाटिल वो थे, स्कूल के शिक्षक वगैरह ये सब थे। और फिर छोटा बड़दा से मेरा संपर्क तो हो ही गया था तब तक, वो सरपंच वगैरह अपना दयाराम वो थे और ये सब लोग आए। फिर यात्रा गांव में से घोषणा देके निकले तो पूरे गांव में एक वातावरण तैयार हो गया और जो स्वागत समिति में नहीं थे वो लोग भी सब परोसने के काम में आ गए। तो हमारा वो जो लोक समिति का बड़ा बगीचा उसमें एक साथ आप लोगों को बैठा दिया। और सुभाष था तो मुझे मालूम ही नहीं था एक कमेटी ने क्या खाना तय किया क्या नहीं, और पूरी भाजी मीठा वो सीरा ये वो भजिया उजिया लोगों ने बहुत मन लगा के किया। तो गांव में एक बहुत बड़ा वातावरण बन गया था। फिर मेरे बड़े दो नंबर के भाई को मैंने कहा कि अब ये इतने लोगों का नहाने धोने का क्या करेंगे, इनको तो मुक्काम तो सौंधाने में कराना है। तो बोला अरे वहाँ रामदेव बाबा का मंदिर है ना, वहाँ पर वो पहाड़ी पर हो जाएगा, वहाँ तालाब है। दो नंबर के भाई साहब जो है ना, जो करता आदमी मैंने आपको बताया, तो उन्होंने क्या किया, वो फोन किया, वहाँ के एक डॉक्टर उनके मित्र है, वो जैन धर्म के कारण उनका कोई संबंध है, तो वो उनको फोन किया। फिर उन्होंने वहाँ पर पीने के पानी की अरेंजमेंट खाली करना था और सुबह चाय देना था, ऐसा कुछ तो भी था, तो वो उन्होंने अरेंजमेंट की जिम्मेदारी ले ली। तो फिर यात्रा को वहाँ से करके और वहाँ पहुँचा दिया। तो बड़ा मैदान था, खुली टेकड़ी, सब लोग इतने थके हुए थे तो तुरंत सो गए और सुबह नहाना धोना इतना अच्छा हो गया। फिर यात्रा वहाँ से नासिक को निकली। फिर हम लोग नासिक पहुँचे शाम को। लो नासिक के लोगों ने भी बहुत अच्छा खाने पीने का बंदोबस्त किया, उसमें हमारा भांजा भी था संजय राका, और वहाँ के वो छोटी छोटी संगठनाएं जो थी ना, मजदूरों की संगठनाएं, वो सब उसमें थे। मालेगांव में कार्यक्रम में आप देखें कि मालेगांव में ये संगठनाएं हमसे नहीं जुड़ी है कभी। मजदूर संगठनाएं जो थी वो सारी जनता पार्टी से जुड़ी हुई थी, हमसे नहीं जुड़ी हुई थी। लेकिन नासिक में ये सब संगठनाएं जो थी ना, वो आंदोलन से जुड़ी हुई थी। उन्होंने वहां भी एक बड़े मैदान में सब किया था। और फिर वहां से यात्रा निकली और आगे गए मोटरसाइकिल वाले और कसारा में लोकल में आपको सब लोगों को बैठा दिया। अब मैं भी यात्रा में फिर साथ में आया। मैं खाने पीने का जो ट्रक था ना, उसमें वो एक मामा है, देखो निसरपुर वाला, क्या शिवजी मामा, वो ट्रक में मैं गया आगे और माहिम में सीधे पहुंच गया, वहां जहां आपका खाने का इंतजाम था, और आप लोग लोकल से फिर आए। तो मुझे तो ट्रेन में इतनी गर्दी का कोई अनुभव नहीं था। फिर वहां खाना पीना हुआ। माहिम के मच्छीमार समाज ने वहां पर अपना व्यवस्था किया था, पानी वगैरह का इंतजाम। और वहां से फिर दूसरे दिन सुबह की लोकल से हम लोग निकले।
तो इतना रश था वीटी पहुँचे तो कि हम ऐसे तीन बाय दो, ढाई तीन फीट की जगह में दस बारह लोग खड़े थे। बिल्कुल दब गई थी छाती, अब सांस निकलेगी कि तब निकलेगी। ऐसी कठिन परिस्थिति में हम लोग वीटी गए। फिर वो वीटी से क्रॉस करे, तब वो अंडरग्राउंड रोड नहीं था, ऊपर से गए थे आज़ाद मैदान को। और फिर वो मैं सबसे पीछे रहता था, क्योंकि किसी को पुलिस मारे नहीं, ऐसा नहीं ऐसा नहीं, आप लोग सब आगे थे। तो फिर पीछे हर मोर्चे में क्या होता है कि पीछे के आदमी पर वो तब तक वो मोटर वाले भी गर्दी करते हैं, रोड ब्लॉक हो जाता है तो पुलिस भी गर्दी करती है, तो एक आध दो लाठी पड़ जाती है या वो भागो भागो करते हैं, वैसा करके हम लोग चले गए। फिर वहाँ सभा हुई, फिर बम्बई के लोग, वो विजुताई, वो शशि मेहता, अपनी परवीन, वो एक नीरा अडारकर, ये सब लोग वहाँ आए थे, गिरनी कामगार, सब संगठन आए थे। फिर वहाँ हम रुके और शाम की ट्रेन से दिल्ली जाना था, तो हम गए तो बॉम्बे सेंट्रल पहुँचे सब लोग। तो बॉम्बे सेंट्रल में तब मुझे तो कुछ पता नहीं था, आप लोगों के बहुत संबंध है ऊपर, वो यूनियन लोगों से बहुत संबंध है। तो रेलवे की यूनियन ने हमाल की जो दो बोगी थी ना पहली, उसमें हमको सबको पहले चढ़ा। हम अंदर चढ़ गए उस ट्रेन में, और वो ट्रेन सुबह की थी, है ना, सुबह सुबह निकलना था। तो सबने कैसा अपना निपटा, किसी ने स्टेशन पर, आज़ाद मैदान पर, वीटी के उधर वो पे एंड यूज में सब निपट लिया और वो ट्रेन में बैठे। वो खचा खच भर गई दोनों बोगी अपने लोगों से। फिर दीदी दो ट्रेन में गई, एक ट्रेन प्रतिभा की गई, उसमें प्रतिभा संभालने में थी, और एक ट्रेन में मैं था, और दीदी वगैरह शायद अलग गए थे। और आप लोग कहाँ थे वो मुझे मालूम नहीं है, अब याद नहीं आ रहा है कि आप लोग कहाँ थे, आलोक सिल्वी भी कहाँ थे पता नहीं, लेकिन मैं सब वो निमाड़ के लोगों के कंपार्टमेंट में मैं था। आदिवासी वाला विभाग सब प्रतिभा के पास था। हमारी ट्रेन गुजरात होकर गई, उसकी ट्रेन भुसावल होकर गई। तो बोरीवली आने के बाद है ना, उस ट्रेन का दरवाजा बंद और वो अप डाउन करने वाले घुसने वाले थे, तो घुसने नहीं दिया। तो वो क्या हुआ कि खिड़की के पास है ना, कोई एक कार्यकर्ता था, तो उसके गले में रुमाल था, बाहर के आदमी ने रुमाल खींच लिया दोनों तरफ से, मुंडी अटक गई उसकी। फिर हम सबने मिलकर जोर लगाया, उसको खींचा। लेकिन वो जो ट्रेन का बोगी पैक थी ना, तो दिल्ली तक हम लोग नीचे नहीं उतरे। फिर ऐसे कुछ किसी के कहीं कुछ ले लिया नीचे से, कोई आया गाड़ी वाला ऐसा। और निमाड़ के लोगों की क्या खासियत है, उनके पास रोटी रहती है दो चार दिन आठ दिन की, वो दशमी बना के लाते हैं। और उनकी एक खासियत है कि वो लाल मिर्च में लहसुन नमक बना के लाते हैं, उसमें शक्कर डालते हैं।
और उसके साथ रोटी खाते थे। तो वो खाते खाते हम पहुँच गए दिल्ली। फिर राजघाट पर वो हम लोग सब पहुँचे वहाँ पर, वो न्याय यात्रा का। फिर वो अरुंधति, वो है ना, वो बुकर प्राइज वाली, वो आई थी। वो पहली बार दीदी ने मेरा वहाँ पर उनसे परिचय करा दिया। फिर वो समाप्त करके हम लोग आ गए। वहाँ से फिर लोग अपने अपने इंदौर जाने वाली गाड़ियों में फिर हमारी सबकी भर्ती हो गई। दो या तीन दिन कुछ रुके थे। फिर वो बीच में वो मंत्रालय में घुसना, वो कमलनाथ के इसमें केबिन में घुसना, छुप छुप के चले जाना, ऐसा सब कार्यक्रम हुए थे। लेकिन मेरे पास तो जो था ना वो वहाँ का ही अड्डा था, तो मुझे और मनसाराम भाई को वहीं बैठा रहना पड़ता था। तो मनसाराम भाई और मैं सभा चलाते रहते थे। मैं सभा की देखरेख करना और मनसाराम भाई ने मंच संभालना लगातार ये। और आप लोगों की टोलियाँ पचास पचास की बना के कहीं पे श्रीपाद नेतृत्व में, कहीं पर आप, कहीं पर वो आलोक, कहीं पर सिल्वी, ये हमको सुनने को मिलता था। आप घुस गए, यहाँ गए, वहाँ गए, मीडिया में गए, ये सब हमको पता चलता था। फिर वो, वो हमको पता कैसे चलता था, वो संजय काक नाम का आदमी था, वो शूटिंग करने के लिए इधर भी आता था, उधर भी दौड़ता था, तो वो हमको कुछ कुछ बातें बता देता था। तो फिर वो वहाँ हमारा वो रसोई का जो प्रोग्राम चलता था शिवजी मामा का, तो वो घाटा बनाना, वहाँ तो चाय भी नहीं देते, तो दो टाइम सिर्फ घाटा मिलता था, मीठा घाटा और तीखा घाटा। बस वो मीठे घाटे के साथ कुछ भी नहीं होता था, तीखे घाटे के साथ भी कुछ नहीं, ऐसा ही चार दिन खाना। तो फिर वो ऐसे ही खाते रहे। तब मेरी सर्वोदय वालों से इतनी पहचान नहीं थी। फिर वो काम करके हम लोग आ गए वापस। फिर उधर से आते समय भी मैं वो सामान के ट्रक के साथ ही आया। हमारा सब टेंट साथ में रहता था, पकाने का सामान, गादियाँ सब साथ में रहता था। तो ये जो यात्रा का अनुभव रहा ना कि इतने लोगों को ले जाना, और मैं और प्रतिभा अलग अलग ट्रेन में, मेरे साथ दो बोगी के लोग, उसके साथ दो, सबको संभालना, कोई आदिवासी, तो प्रतिभा के साथ जो आदिवासी थे ना, तो उसमें का कोई आदिवासी बम्बई में रह गया। फिर बहुत पंचायत हो गई, वो मिला नहीं मिला, फिर उसमें का एक आध तो शायद गुम ही गया हमेशा के लिए, कोई मिला नहीं, ऐसा पता चला। दो तीन आदिवासियों के बारे में ऐसा हुआ था कि जो उतर गए थे तो सुनने को मिला ऐसा कि उनको लोगों ने बिल्ला देख करके बहुत अच्छी ट्रीटमेंट देके वापस भेजा। नर्मदा बचाओ का खाली बिल्ला, इतना नर्मदा बचाओ का नाम जो है ना पूरे हिंदुस्तान में सामान्य आदमी जानता है। ये भी बहुत खासियत है कि आज़ादी के लड़ाई के बाद अगर सामान्य से सामान्य आदमी को नाम किसी का पहुंचा होगा तो वो नर्मदा का पहुंचा हुआ है। ये नर्मदा की अपनी वो जो जिस पर मुझे लगता है ना बार बार क्या छोटी छोटी बात का प्रेस नोट भेजते हैं, छपता है नहीं छपता है, लेकिन उसका वो असर था।
और वो थे दक्षिण तक पहुंचाना, उत्तर तक, इधर उधर, क्योंकि तभी एडिशन तो शुरू हो गई थी। तो वो कभी मलयालम में आया होगा, तमिल में आया होगा। और जगह जगह के युवाओं का, पढ़े लिखे युवाओं का हमेशा तांता बंधा रहना नर्मदा में। और उनका इन्वॉल्वमेंट ये नर्मदा की सबसे बड़ी शक्ति, यानी बाहर से जो लोग आना उनका। लगातार आते रहते थे और सब ऐसे काम करते थे जैसे उनका ही है सब। किसी को नया ऐसा लगता ही नहीं था। फिर निमाड़ में सभा होना, निमाड़ में मोर्चे होना, ये तो सब चलता था। गांव-गांव से लोग ट्रैक्टर भर के लाना और वो कलेक्टर कचहरी के सामने हमारी सभा होती थी वहां पर। तो ये सब हुआ। और फिर ऐसे नव्यान्नो का साल बीता और फिर नव्यान्नो का सत्याग्रह होने के बाद मुझे लगता है कि 2000 के शुरू में भोपाल में एक बार दीदी का अनशन का कार्यक्रम हुआ था। और वो रोशन नहीं, रोशनपुरा नहीं, पॉलिटेक्निक चौरा, तब हमको सब लोगों का निवास वगैरह वो जो था ना, वो नहाना धोना वो सब गांधी भवन में होता था। तो मैंने भार्गव जी को पहली बार देखा, पहचान तो नहीं थी, रामचंद्र जी भार्गव, वो सब हमारी व्यवस्था वहां करते थे। अर्थात वहां भी तो शिवजी मामा का चौका रहता ही था। तो भोपाल के समय में भी हम लोग वही ट्रक से सामान लेकर गए थे, वैसे ही शिवजी मामा के साथ। ये मेरा काम ही था हमेशा ट्रक के साथ जाना। फिर भोपाल में अनशन किए तो वहां एक क्या था कि मध्य प्रदेश के एक सिंचाई मंत्री थे, वो छत्तीसगढ़ के, अभी जो छत्तीसगढ़ हुआ है उधर के थे, और वो महाराजा थे, वो पूरी तरह से अपने समर्थन में थे। तो वो है ना, वो रामचंद्र सिंह देव, वो अपनी वो लाल बत्ती की गाड़ी दूर खड़ी करते थे और वहां से अकेले आते थे और दिन दिन भर अकेले बैठे रहते थे, पता ही नहीं चलता था कि ये मिनिस्टर है, और वो दिन भर हमारे साथ बैठे रहते थे। फिर एक दिन सब लोग जो है ना वो गए वो दिग्विजय सिंह के यहाँ, वो एक शरद चंद्र बेहरे नाम के कार्यकर्ता थे जो सर्वोदय से जुड़े हुए थे या कुछ थे, और वो उनके पीए थे ऐसा कुछ थे, सेक्रेटरी, तो वो उनके माध्यम से फिर दिग्विजय सिंह से बातचीत हुई थी। तो सब लोग गए वहां, मैं नहीं गया था, मैं तो मेरा जो काम था वो सभा संभालने का, मैं वहां रहा था। फिर सब लोगों को वो उसने मुख्यमंत्री के निवास में घुस गए थे श्यामला हिल में, फिर वहां सबको खाना वाना भी दिया, ऐसा सुना हमने वहां पर सबको, और कुछ बातचीत भी हुई ऐसा। लेकिन दिग्विजय सिंह का हमेशा रवैया बहुत अच्छा रहा नर्मदा के प्रति, यानी संवादहीनता नहीं रही, यानी गुजरात में जैसे संवाद ही नहीं हो सकता था वैसा नहीं रहा। मध्य प्रदेश में संवाद होता था, महाराष्ट्र में संवाद होता था, लेकिन फिर वो बीच बचाव करना पड़ता था, कहीं कहीं से धर्माधिकारी फोन करते थे और कई लोगों से फोन होते थे मिनिस्ट्री में, और तब लोग बात करते थे।
तब शरद पवार का तब भी बहुत होल्ड था, वो मिनिस्टर था कि नहीं पता नहीं कौन मिनिस्टर था तब, लेकिन ऐसी मतलब हे दृष्टि से हमारे साथ बातचीत होती थी। ऐसा जो फीलिंग आता था ना मुझे, तो मैं कभी गया नहीं उस डेलीगेशन में, लेकिन बातचीत से प्रतिभा मुझे बताई, क्योंकि प्रतिभा हर डेलीगेशन में होती थी और ये घुसने वालों में, मिनिस्टर में घुसने में प्रतिभा सबसे आगे, वो गीतांजलि भी, तो वो आके मुझे फीडबैक करते थे। तो हम लोग सब, और क्या था कि नर्मदा में जहाँ जहाँ के लोग आते थे ना, तो वो अपनी अपनी भाषा में बोलते थे। तो मैं, प्रतिभा, हम लोग है ना, हमारी अहिराणी में बातचीत शुरू करते थे। तो फिर अहिराणी में मुझे वो सब रिपोर्टिंग करते थे, तो मुझे पता चलता था। लेकिन मेरा काम तो था ना वो हमेशा जैसे बुजुर्ग आदमी घर में बैठा रहता है, सब पीछे का संभालना, ऐसा ही मेरा काम रहता था। तो इसलिए मैं कभी डेलीगेशन में या मिनिस्टर वगैरह से गया। एक बार लेकिन याद है कि मैंने मेरे एक दोस्त को फ़ोन किया था जब शिवसेना का राज था, और वो मुंदड़ा करके मिनिस्टर था, वो मेरा क्लासमेट है, जयप्रकाश मुंदड़ा। तो मैंने उसको कहा था, फिर हमारी मीटिंग हुई थी उसके यहाँ, तो तब मैं दीदी के साथ डेलीगेशन में गया था, प्रतिभा, मैं, दीदी, और तब बहुत जोरदार बातचीत हुई थी। उसने और मिनिस्टर को और सेक्रेटरीज को भी वहाँ बुला के रखा था। तो वो एक मीटिंग में मैं था। बाकी तो मुझे याद नहीं, मैं एक भी जगह नहीं गया, भोपाल में भी नहीं, इंदौर में भी नहीं, कहीं नहीं गया था। तो इस तरह फिर वो 2000 का जो पहला काल होता है ना, मानसून के पहले का, उसमें ये भोपाल का कार्यक्रम शायद हुआ, ऐसा मुझे थोड़ा याद है। अब मुझे एग्जैक्ट डेट तो कोरिलेट नहीं करते आएगी, लेकिन ये सब कामों से एक तरह की सीख भी मिलती थी। नर्मदा से एक जो और सबसे सीख मिली है ना, जो मुझे सर्वोदय में अब बहुत काम आती है, वो है हमेशा अपडेट करते रहना अपने बारे में। वो एक बहुत बड़ी बात है। और वो पर्टिकुलरली प्रेस नोट्स ये वो करना, लोगों को फ़ोन से संपर्क करते रहना, बोलते रहना, ये सब वो थोड़ा नई चीज़ थी जो सर्वोदय में नहीं है, वो भी मुझे वहाँ सीखने को मिली। फिर वापस आए वहाँ से, फिर हमारा वही जीवनशाला का प्रोग्राम और ये शुरू हो गया। तो तब दीदी की एक मैत्रीण थी पद्मा बहन, उसको टाटा दोराबजी टाटा ट्रस्ट ने बोला कि तुम जा करके इनका तीन साल का कार्यक्रम बना के लाओ। तो वो आई, तो दीदी तो नहीं थी, तो मेरे पास ही सब जिम्मेदारी थी। तो मैंने वो उनका वो बोट बुक करना, उनको लाना, ये सब किया। वो दो तीन दिन रही घाटी में, सब उसने देखा। फिर बड़ौदा गए हम, वो होटल में रुकी थी, मैं तो बड़ौदा के ऑफिस में तब पहली बार गए, तो वहाँ रुका था। तो फिर उसने उसको हवाई जहाज का टिकट टाटा ने दिया था, तो उसने वो हवाई जहाज के टिकट के पैसे भी हमको दे दिए। वो ट्रेन से गई जाते टाइम। और उसने फिर जीवनशालाओं के लिए तीन साल का बजट सैंक्शन किया, वो करीब एक करोड़ और बारह लाख रुपए का था।
तो वो सब पैसा भी थ्रू लोक समिति आया था और लोक समिति में उसका ऑडिट होता था। तो फिर वो मेरे ख्याल से 2000, 2001 और 2002 तक ऐसा वो था। लेकिन हम लोग बहुत कंजूसी से पैसा इस्तेमाल करते थे, क्योंकि एक तो बाई की तो सिखमन थी ही, लेकिन मैंने ऐसा देखा कि नर्मदा में हर जो कोर ग्रुप के मुख्य कार्यकर्ता थे ना, वो भी बहुत कंजूसी से खर्चा करते थे। हालांकि उनको पैसे बहुत मिल सकते थे, मिलते भी थे, लेकिन ये गांधीयन वैल्यू है, ये सर्वोदय के वो लोग तो सर्वोदय के नहीं है, लेकिन वो जीते थे उस तरह से। उन्होंने कभी कोई बहुत महंगी चीज लेकर खाई हो या कुछ किया हो, कभी कभार किसी को लगा तो कुछ लाया होगा तो गुड़ लाया होगा या फिर एक आध बार कुछ गुलाब जामुन लाया होगा। इसके सिवा तो मुझे लगता नहीं है कि कभी किसी ने कुछ खाया है। तो खाने पीने का भी ज़्यादा से ज़्यादा यानी चाय मीठा यानी और तो कुछ नहीं। तो लोग लाते थे तो वो बात अलग नहीं, लेकिन कार्यालय के एक एक खर्च पर, कागज का इस्तेमाल करने पर, इस पर बहुत कठोर बर्ताव था। जो जमुना बहन हमारे साथ करा लेती थी ना, वैसा बर्ताव मैंने नर्मदा में वो एक खासियत देखी है। ये कारण भी हो सकता है कि आप लोगों के साथ सामान्य आदमी का इतना रिश्ता कि you are so simple, you know the core group was so simple in behaviour कि कहीं भी सो जाना, मिट्टी में भी सो जाना, कुछ भी ओढ़ लेना, कैसे भी रह लेना। और आंदोलनों को भी इसने एक दिशा दी है, क्योंकि मैंने देखा है कि बाकी राजकीय आंदोलन होते थे, समाजवादियों का भी तो राजकीय ही था क्योंकि उनकी जनता पार्टी हुई थी, उसके पहले समाजवादी पार्टी थी, तो नेता और जनता में थोड़ा तो अंतर रहता ही था रहन सहन में, इसमें उसमें। जेल में भी हमने देखा था वो इसमें एरोडा के समय में। लेकिन ये फर्क नर्मदा का अप्रतिम है या ये देनगी है कि और आंदोलन आजकल जो जो भी कुछ सीखे होंगे वो नर्मदा से सीखे हैं, ऐसा मुझे लगता है कि नर्मदा ने ये लोगों को सिखाया। तो इस तरह से वो नव्यान्नवे का पूरा हुआ। फिर 2000 का साल है सत्याग्रह का, फिर उसकी तैयारी सब शुरू हुई 2000 की। तो उसमें भी बाकी कार्यक्रम तो हमेशा की तरह ही वो हमारे चलते थे, पानी भरना और वो, वो निमाड़ की सरिया लगी रहती थी। पंद्रह दिन के लिए भंवरिया की टीम आई, फिर पंद्रह दिन के लिए कड़माल की टीम आई रसोई में। फिर वो बुला पाटिल के यहाँ ऊपर एक मचान बनाई हुई थी, तो उस पर सब पूरा सामान चला जाता था। और अचार तो मैंने कहा ऐसा हमारा ट्रक भर वहाँ स्टॉक में था, मालेगांव से आ जाता था दस दस बीस बीस ये। फिर मालेगांव से साबुन वगैरह ये भी मालेगांव से ज़्यादातर आता था।
उस समय, और टीम्स भी आते जाते रहते थे, मालेगांव में भी कार्यक्रम होते रहते थे, तो ऐसा सब चल रहा था। 2000 के साल में क्या हुआ कि मेरे तरफ जलसिंधी का सत्याग्रह है सामने का, और मैं जलसिंधी का सत्याग्रह संभालने लग गया। लेकिन इधर डूब आई, उस साल बड़ी डूब आई, तो फिर तब हम लोग आ गए थे। और इस दरमियान रेवा के युवा के जो मैंने कहा ना, पदयात्रा, गाड़ी, ये वो बैच बन जाना, एक माहौल युवाओं की एक विंग, एकदम सशक्त विंग, जो अभ्यासपूर्ण बोलने वाले भी पांच दस लोग तैयार हो गए थे उसमें, तो एक सशक्त विंग हो गई थी। तो जब बड़ी डूब आई तो उस दिन दीदी नहीं थी, मैं और प्रतिभा थे खाली, और मेरे ख्याल जहां तक है तो प्रतिभा प्रेग्नेंट थी। तो क्या हुआ कि डूब आई तो पहले तो ऐसे पानी चढ़ने लग गया और हम लोग जाके बैठ गए, और पानी चढ़ा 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 तो वो हमारी झोपड़ी थी ना, दरवाजे की तरफ नीचे थी, और पीछे हम पीछे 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 सरकते गए। फिर हम उक्कड़ बैठे, फिर पानी आया, फिर खड़े हुए, फिर थोड़ा खड़े हुए, ऐसा करते करते जब इतना इतना पानी हो गया था घोटे के थोड़ा नीचे घुटने के, तो दीदी आ गई थी। और फिर ये तय हुआ कि अब तो पानी बढ़ेगा, तो फिर वो जो सात आठ लोग जो डूबने वाले थे ना, उसमें एक और तो याद नहीं मुझे, लेकिन कम्मू दीदी और सीताराम काका मुझे याद है वो थे, और कोई दो आदिवासी महिलाएं भी थी, मेरे ख्याल से डेडली बाई ना थी उसमें, तो वो आ गई। और फिर हम सब रेवा के युवा तो थे ही, हमारी समता भी थी और गीतांजलि थी, और उस दरमियान गीतांजलि के साथ 99 में शोभा जुड़ गई थी, शोभा वाघ, वो बुल्ढाना की थी, वो शांत थी। गीतांजलि, गीतांजलि एकदम एक्सट्रोवर्टेड है, वो बहुत इंट्रोवर्टेड थी, लेकिन वो शांत तरह से ऑफिस का काम और ये हमारे इधर के सत्याग्रह की जो सत्याग्रह की जो उसका काम वो करती थी और बहुत सुलझी हुई थी। वो इतनी लोकप्रिय थी वहां पर भी बुल्ढाना में कि मैं, हम लोग एक बार दीदी और हम लोगों ने वहाँ बुल्ढाना में कार्यक्रम भी किया था, तो बहुत लोग उसको वहाँ मानते थे और उसकी वजह से दीदी वहाँ गई तो लोगों को बड़ा आनंद हुआ। बुल्ढाना एकदम बहुत, बुल्ढाना में वो गांव का नाम मैं भूल रहा हूँ, बुल्ढाना नहीं, बोलठान, बोलठान गांव है नांदगांव तालुके में, वो बहुत पहाड़ों में है और ऐसा मतलब डेड एंड के जैसा ही, वहां से आगे एक आध रास्ता जाता है। तो उस गांव में दीदी का जाना है ना, बहुत बड़ी बात थी ना, कभी कोई बड़ा कांग्रेस का नेता गया होगा, उसके बाद तो कोई गया ही नहीं था। तो फिर हम सब लोग गए थे। मुझे लगता है कि वहाँ आस, आस, आ, आशीष, रहमत ये भी थे तब। तो रहमत और वो संगीता, वो देवराम भाई की लड़कियां, वो भी रहती थी हमारे साथ सब, तो इनका भी बड़ा योगदान था। तो तब तक अपनी रेवा के युवा की एक बहुत पहचान बन गई थी सब। और हमने कई गांवों में पाखाने बनवाए, वो जो गोपुरी संडास जिसको बोलते हैं ना, वो पहला संडास का शिविर लिया हमने, और वहां पर हमने सोकपीट कैसे बनाना और पाखाना तो कोई तैयार नहीं था बनाने को, तो जितेंद्र ने अपने घर में पहला पाखाना बनाया।
तो पाखाने का मेरा भी पहले ही ट्रेनिंग था, मैं व्याख्यान तो बहुत देता था वो लेकिन मैंने वहाँ पर सीख लिया, अब मैं वो पाखाना बना सकता हूँ। तो वो भी हमने वहाँ सीखा। फिर उस गाँव में चार पाँच लोगों ने तय किया और वहाँ वो पाखाने बने। नर्मदा की वजह से ये रचनात्मक काम का जो चला ना, ये नर्मदा की रचनात्मक विंग है ना, लेकिन एक है कि नर्मदा की ये रचनात्मक विंग का बाहर उतना प्रचार नहीं हुआ जितना संघर्ष का हुआ, क्योंकि मीडिया को तो संघर्ष की खबर लगती है ज़्यादा, और रचनात्मक विंग का बहुत कम हुआ प्रचार। हुआ है, नहीं हुआ ऐसा नहीं, लेकिन बहुत कम हुआ है। लेकिन शिक्षा के क्षेत्र का थोड़ा हुआ, लेकिन ये जो हमने आरोग्य के क्षेत्र में किया, सफ़ाई के क्षेत्र में किया, आयुर्वेद के क्षेत्र में किया, जड़ी बूटियों के ज्ञान के बारे में किया, इसकी बहुत चर्चा नहीं हुई कि नाना के हमने छह छह शिविर किए, नाना आठ आठ दिन तक नाना जोशी मेरे साथ रहे हैं, वहाँ की जड़ी बूटियों को पहचानना, और हमने अपना ज्ञान उन पर नहीं लादा, उनके ज्ञान को संवर्धित करने का काम किया। तो ये जो यूनिकनेस है ना नर्मदा की, ये विंग को कहीं तो भी किसी ने लिखना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है कि इतना रचनात्मक काम दूसरे गांधी जी के लड़ाई के बाद किसी भी लड़ाई में रचनात्मक काम नहीं हुआ है, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। तो ये जो नर्मदा का काम है ना, सजीव ऑर्गेनिक खेती का काम कराना, लोगों को पेस्टिसाइड से छुड़ाना, और कितना मोह होता है, तो ये सब काम जो हुआ है ना, वो नर्मदा का यूनिक काम है। फिर वो जब बाहर पानी बढ़ने लग गया तो हमारे छाती तक पानी आ गया। तो लेकिन मैं और मांगलिया है ना, हम इंस्टेंट ड्रामा करते थे। मतलब आपको आश्चर्य होगा कि मैं क्या बोलूँगा उसका मांगलिया जवाब देता था, और तुरंत हम लोग डायलॉग तुरंत है, स्क्रिप्ट जिसको बोलते हैं ना, अनरिटन स्क्रिप्ट, दो दो घंटे तक हम लोग डायलॉग करते हैं। अब अड़तालीस घंटे हमको पानी में हो गए थे। पहले दिन चार बजे पानी आया, दूसरे दिन चार बजे तक वो शाम को हमारे मतलब कमर तक आया, और तीसरे दिन शाम को जब वो बोट आई थी ना हमको पकड़ने को दोपहर में, तब वो पानी हमारे छाती तक गले तक आ गया था। तो अब ठंडी में कुड़कुड़ाते थे ना, तो क्या करते थे, वो गब्बू है ना, बोला तुमको वो सात तलाई वाला, वो एक टीम बाहर रहती थी, वो क्या करते थे वहाँ से बाल्टी में वो खीरा बोलते हैं ना उसको, मतलब अलाव अलाव लगा के लाते थे कोयले का, और वो बाल्टी वो उसको छत को टांगते थे और उसको हम सेकते थे, हम पानी में और वो बाल्टी ऊपर, और वही पानी में हमारा नाश्ता आता था, वही पानी में प्रार्थना होती थी हमारी सुबह की प्रार्थना। मैं जब से गया तब से सत्याग्रह में सुबह की और शाम की प्रार्थना कंपलसरी हो गई थी, वो सर्वोदय की प्रार्थना हम लोग कराते थे। तो हम लोग जब बाहर थे ना, तो जब पानी यहाँ तक आ गया ना, तब की अब बात सुनाता हूँ आपको। हाँ, छाती तक यानी गले तक आ गया था, केवल हमारी मुंडी खाली थी।
तो जब पानी छाती तक आया ना तो बहस शुरू हुई कि कौन कौन डूब के मरना चाहता है। तो मेरे ख्याल से हम कुछ सैतालीस लड़के थे और उसमें कोयना बचाओ संघर्ष समिति का रवि वगैरह वो भी थे। कोयना का एक था ना अविनाश बीजे और एक छाया, वो भी आते जाते थे, उनसे भी हमारा रिश्ता हो गया था। और तो वो रवि, ये मुकेश, ये ज्योति, श्यामा, छोगालाल, चंपालाल, समता, मैं, वो गीतांजलि, शोभा, हम सब लोग अंदर थे। तो सब बहस चली कि सब लोग, सब सब बोले कि नहीं, हम भी दीदी के साथ मरेंगे। तो दीदी ने फिर मुझे कहा, डॉक्टर, आप तो कुछ समझाइए लोगों को। तो फिर मैंने थोड़ा सोचा, फिर मैंने अपने आप को पूछा कि क्या मैं मरना चाहता हूँ क्या? तो अंदर से आवाज़ नहीं किया है। तो मैंने फिर उनको कहा कि देखो, मैं तो मरने वाला नहीं हूँ। उसका कारण यह है कि दीदी के साथ मर जाना तो आप तो छूट जाओगे, लेकिन बाद में दीदी का काम आगे चलाना है, नर्मदा का काम, तो ये बहुत कठिन है। तो कठिन चैलेंज लेना चाहते हो या आसान करना चाहते हो? ऐसा मरने को, मरना तो कठिन है, लेकिन उसके बाद वो समाप्त है, लेकिन ये तो जीते हुए शहीद होना है हमको। तो फिर सबने तय किया कि निकलेंगे बाहर। तो सब लोग हम बाहर निकले। बाहर निकले तो सबकी कपड़े गीले थे, तो कोई पेशाब करने, कोई टट्टी करने गया। और बाहर तो जो टेंट था ना जिसमें सत्याग्रही बैठे थे, उसमें भी पानी भर गया था, तो वो थोड़े ऊपर सरक गए थे। हमारे दूसरे झोपड़े में भी पानी भर गया था जिधर ऑफिस था, तो थोड़ा सामान निकाल के उधर बुला के यहाँ ले गए और बाकी लोग ऊपर सरक गए थे। तो सब गए जिधर उधर, बाद में आए तो देख रहा हूँ तो सब आंखें पोंछ रहे। मैं भी बहुत रोया था, अभी आपको झूठ नहीं बोल रहा हूँ, बाहर जाकर के बहुत रोया कि अब तो ये सब लोग, सीताराम काका भी जाएंगे, दीदी भी जाएगी, वो डेडली भाई भी जाएगी, और एक रिश्ता पारिवारिक बन गया था ना, अपने साथी अब मरने ही वाले हैं, तय था। तब रोना सब आया था। अब क्या करना, सब सभा स्तब्ध थी, घोषणाएं भी बंद हो गई, गीत भी बंद हो गए, अब क्या करना। बड़ा मैं ही था बाहर, वैसे तो बुजुर्ग लोग थे कुछ कुछ बहुत सारे थे, निमाड़ के भी थे और आदिवासी भी थे, लेकिन कार्यकर्ताओं में तो मैं ही बड़ा था। और आप लोग भी कहीं अटके हुए थे, आप और श्रीपाद और आलोक सिलवी, आप क्या करना, बहुत मुश्किल हो गया हमको तो। तो मैं जैसे आया तो एक चंदन नाम का लड़का था, शायद वो शिक्षांतर या दिगंतर का, उदयपुर का था, वो संस्था का नाम तो याद नहीं ठीक से, वो था, वो चोटी घालता था। तो मैंने उसको कहा, अरे चंदन, सब ऐसे सुस्त बैठोगे तो कैसे चलेगा, चलो अपन गरबा खेलते हैं। और फिर हमने गाना शुरू किया, घोषणाएं शुरू किया और एक माहौल सब बदल गया पूरा। और वो जो सत्याग्रह की बैठने की जो झोपड़ी थी ना, उसमें जो पानी था ना, उसमें हमारा सब शुरू हो गया, नाचना, गाना, खेलना, कूदना सब, और माहौल बदल गया सब एकदम से, उत्साही वातावरण हमने सब बना दिया।
और हम ये कर ही रहे थे कि अचानक बाज आ गई। देखो, हर समय बाज आती थी ना तो हमको आवाज़ आ जाती थी और वो पहाड़ से लोग सुन के बता देते थे। उस समय भी पहाड़ पर लोग थे, लेकिन अचानक कैसे बाज आ गई पता ही नहीं चला। वो इंजन तो चालू ही होगा ना, आवाज़ किसी को नहीं है, पता किसी को नहीं चला। लोग जिधर उधर थे ही लगाए हुए सब, बाज आएगी कि नहीं ये देखने के लिए, क्योंकि समर्पण तय था। मीडिया वाले और ये और आते थे। उस बीच में जो जो नव्यानवे अट्ठानवे से जो सत्याग्रह सब चालू था ना, तो बहुत फॉरेन के लोग आए थे। तो शोभा का भी एक बहुत बड़े फॉरेन के इसमें इंटरव्यू फ़ोटो छपा था और मुझे मेरा इंग्लिश अच्छा था तो मुझे ट्रांसलेट करना पड़ता था पावरी से अंग्रेज़ी में। तब तक मैं पावरी सीख गया था, तो वो पावरी से अंग्रेज़ी में, बोल भाषा में, मराठी से राठी, वो बिलाली से मैं ट्रांसलेट करता था। तो मेरा भी जगह जगह नाम छपता था, वो सब इंटरव्यू आते थे, टीवी पर फ़ोटो आते थे। अब हम अंदर और प्रतिभा बोट में, और प्रतिभा के साथ वो सब कैमरे वाले थे और बाज आ गई। अब वो पुलिस ने हमको पीछे से पकड़ना और पीटना, वो सत्याग्रह की झोपड़ी तोड़ना शुरू किया। वो सब आप फ़िल्म में देख सकते हैं। अब प्रतिभा बोट में और प्रतिभा वो सब शूटिंग है, उनको भी पुलिस धमका देते, वो बोट भगाती थे इधर उधर और वहाँ से वो सब शूटिंग करते थे कि क्या चल रहा है। और तब फिर वो दीदी को और हमको सबको निकाल करके और उधर ले गए। वो बाज लगाई थी वहाँ पर, हमको पकड़ के ले गए। फिर आशीष का झगड़ा हो गया पुलिस से, बहुत मारामारी हो गई। फिर वो मैंने जैसे तैसे मिटाई। मेरा हमेशा काम ऐसा बीच बचौले का ही रहा है, तो जैसे जैसे मिटाए। फिर मैंने बच्चों को समझाया कि देखो हम असली सत्याग्रही अगर है तो अगर पुलिस ने कह दिया ना अरेस्ट होना है तो अरेस्ट हो जाना चाहिए। हमको ये विरोध करना मेरे मन, मेरे को तब अच्छा नहीं लगा था, मतलब प्रोटेस्ट करना। तो दीदी वगैरह वो सब रणनीति होगी शायद, वो तो मुझे मालूम नहीं था क्या करना, लेकिन मुझे वो अच्छा नहीं लगा था क्योंकि मैंने सर्वोदय में सीखा था कि कानून का हम भंग नहीं करेंगे, उसके लिए जो प्रताड़ना होगी वो सहन करेंगे, तो इसलिए वो हो जाना चाहिए था, ऐसा मैंने आशीष को कहा था। पर वो भी हँसी में मेरी बात टाल दिया। फिर वो बोट हमको लेकर के और कहाँ गई हो तो मुझे याद नहीं अभी आ रहा है, लेकिन वहाँ से हमको सबको धड़गांव लेकर आए। मेरे ख्याल से वो रोशमाल की तरफ़ गई होगी और वहाँ से हमको ट्रक में धड़गांव ले गए। तब तक बाहर पूरे हिंदुस्तान में और दुनिया में खबर फैल गई थी कि इतने पानी में है ऐसा। कुछ फ़िल्में भी बाहर जा चुकी थी, वो जो प्रतिभा शूटिंग कर रही थी ना, वो सब फ़िल्में भी बाहर चली गई थी। वो फ़िल्में कैसी पहुंचाई आपको बोलता हूँ। वो छोटी बोट, नर्मदा में इतना पानी, रात का अंधेरा और इतने अंधेरे में हवा इतनी, और उसमें प्रतिभा वो छोटी बोट लेकर के शूल पानेश्वर गई और उधर से उसके साथ और भी कुछ लोग थे निमाड़ के, और वो कड़ी पानी को पहुंचाई और वो कैसेट सबसे पहले जी न्यूज़ को गई।
और वो सब जो आया उससे पूरे देश में माहौल बन गया और वो हमारे मालेगांव में भी लोगों ने देखा। तो देखा तो जब तक हम धड़गांव पहुंचे तो हमारे सब संजय जोशी और डॉक्टर देवरे, हरीश, टीएम, ये सब लोग वहां आ गए थे। ऐसे गले मिले जैसे मरा हुआ आदमी वापस आता है ना, ऐसे बहुत रोए सब लोग। और फिर कुछ कुछ खाने को लेकर आए थे, सबको बांटा वहां पर। फिर वहां से हमको उठाया और धुलिया जेल में ले गए। शायद 400 के करीब हम लोग थे। पुरुषों के मंडली का सब मुख्य मैं ही था, केशव काका और ये सीताराम भाई और ये सब थे, लेकिन वो संभालना तो मुझे था ना। और महिलाओं में तो दीदी भी थी, प्रतिभा भी थी, गीता भी थी, ये सब लोग थे उधर और इधर हम थे। फिर वो जेल का अनुभव, मुझे तो अनुभव था, लेकिन ये मैं मुकेश वगैरह को पहली बार अनुभव आया था। तो फिर हम लोग कैसा रहना, क्या रात को जेल में बंद कर देते थे, दिन भर वहां सभा चलाना, बाहर की खबर आए वो अंदर देना, ये सब करते थे। तो वो आधी चड्डी और वो कपड़े भी अंदर बहुत नहीं थे, वो सब ड्रेस में वहां हमको मिलने के लिए। तो निहाल अहमद आए थे मिलने के लिए, उनके कारण वो जेलर ने हमारी अलग से व्यवस्था की थी एक कमरे में। तो फिर मैं वहां उनको मिलने को गया, परिवार के लोग सब आए, बहुत अच्छा लगा। तो, लेकिन बाहर से खाने का सामान नहीं आने दिया उनको, जो हमको एरोड़ा जेल में मिलता था ना वैसा नहीं। वो बाहर प्रतिभा ने उतने पूरे 21-22 दिन तक मंडप में चालू रखा। ज्योति भाई भी आ गए थे और कहाँ कहाँ से लोग आए थे, निमाड़ के और सब, आ, मतलब सभा चालू रखी थी। फिर बाहर तो फिर कौन कौन लोग थे बाहर हमको मालूम नहीं है, लेकिन डॉक्टर चौधरी, दशरथ तात्या, श्यामभाऊ, मालेगांव के संजय जोशी, ये मालेगांव और धुलिया के यूनिट ने बाहर उतने पूरे दिन तक एक पेंडाल लगा के घोषणा, सभा, गीत ये सब चालू रखा। वो एकवीरा देवी की धर्मशाला ले ली थी, वहां पर खान पान का शुरू हो गया था। 21 दिन तक धुलिया में बाहर बाहर माहौल उन्होंने जीता रखा था और हम अंदर थे। फिर पता चला कि वो एक महिला आई है पंत प्रधान के ऑफिस से, कोई मेहता नाम की महिला थी। तो हमारे यहाँ से भी कुछ लोगों को हमने भेजा, दो तीन निमाड़ के और दो तीन आदिवासी, और उधर से दीदी और डेडली भाई और ये गए, ऐसा हमको पता चला। तो वहां पर दीदी और डेडली भाई, दीदी तो तुम्हारे नर्मदा की एक खासियत और एक है कि नेता नहीं बोलते हैं, मतलब जो बाहर से आए हुए थे आप लोग, जिनका डूबने वाला नहीं था, जो विस्थापित नहीं होते, वो नहीं बोलते थे, जनता को बोलने लगा, जो भुक्तभोगी है वो। ये बाकी आंदोलनों में आपको तब तक नर्मदा आने तक नहीं दिखेगा। अब अगर चालू हो गया हो तो बात अलग है, लेकिन तब तक नहीं। ये भी एक वैशिष्ट्य है नर्मदा का। तो वो पंत प्रधान की उस सेक्रेटरी से बात करे, तो डेडली भाई ने उसको पूछा था, हमारे यहाँ बहुत चर्चा चली थी उसकी, हमको आके केशव काका ने बाद में बताया। डेडली भाई ने उसको पूछा कि तेरा पेट काय पर चलता है?
तो बोला क्या मतलब पेट कोई चलने की चीज़ है? तो बोला नहीं, खाना पीना कहाँ से खाती है? तो बोले मुझे तनख्वाह मिलती है। तो बोले तनख्वाह क्यों मिलती है? तो बोला मैं ये काम करती हूँ। तो इसका मतलब तेरा पेट काहे पर चलता है पूछती हूँ। तो बोले मैं समझी नहीं। तो बोला तू काम करती है तो तेरे को कलम लगती है? तो बोले हाँ। वो और वो टेबल कुर्सी लगती है? हाँ। तो अगर तेरा कलम और कागज निकाल लूं और कुर्सी टेबल निकाल लूं तो क्या करेगी तू? तो बोला मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ। तो जैसा तेरा जीने तो तनख्वाह मिलेगी फिर, तो तेरा जीने का सामान चला जाएगा तो, तो हमारी कुकड़ी बुकड़ी चली जाएगी, हमारा खेत चला जाएगा, तो हम कैसे जिएंगे? तो वो निरुत्तर हो गई थी। और फिर उसने जाके वैसे रिपोर्टिंग किया था वहां पर, ऐसा हमको बाद में पता चला। लेकिन डेडली बाई जैसी आदिवासी महिला इतनी ताकत के साथ बात को रख सकती है, बाद में जो टेक्निकल बातें हो तो दीदी ने बताई होगी, लेकिन ऐसे ही केशु काका ने जवाब दिया, ऐसे ही उन्होंने सब लोग बोले, सीताराम काका बोले, ये सब लोगों ने जो जवाब दिए ना वहां पर, तो वो बाई हतप्रभ हो गई, मतलब आश्चर्यचकित हो गई कि यहाँ एक नेता नहीं है, यहाँ हर चीज नेता है, जैसे हर कंकर शंकर है नर्मदा का, वैसा वहां था। तो ये सब वहां हुआ। फिर 21 दिन के बाद सबको बाहर निकाला, 22 या 23वें दिन कुछ तो भी, तो बाहर हमारा बड़ा स्वागत हुआ। तो सब लोग जाने के बाद मेरे पर जिम्मेदारी थी ना, तो मैं आखिरी में निकलना था। तो सब लोग रास्ता देख रहे थे, अब डॉक्टर निकलेगा, तब निकलेगा, तब निकलेगा। सब जिधर उधर हो गए, सबका हिसाब बराबर हो गया, सब बाहर निकल गए। फिर मैं आया, आखिरी में मेरा चेकिंग हुआ और मैं निकला। तो लोग मुझे ऐसा, वो कोई भाई थे बरगी के, वो ऐसा उठा करके कंधे पर ले गए सब वहां पर। फिर वहां गए और वहां से वो, वो हमारा स्वागत वागत हुआ। फिर वहां से वो, वो एकवीरा देवी की धर्मशाला में गए, खाना खाए, फिर सब जिधर उधर चले गए। तो ज्योति भाई देसाई मुझे बोले कि मैं तुम्हारे साथ आता हूँ। तो बस में उन्होंने कहा कि જો તું નર્મદામાં છે, પણ તું સર્વોદય છે, ધ્યાન રાખજે, તું ત્યાં રહેવા યુવાનું સંગઠન ઊભો કર્યું છે, that is very positive for me. तो बोला उसमें क्या है, वो तो जेपी से सीखा हुआ ही है, नया क्या किया है उसमें? तो बोले तुझे समझ में नहीं आएगा, रचनात्मक काम और नई पीढ़ी को जोड़ना ये वैशिष्ट्य है और ये तुमको जब कहे। तो उस दिन मुझे पता चला कि सर्वोदयी होना क्या होता है, नहीं तो मुझे पता नहीं था कि भाई ये कुछ अलग है ऐसा। तो उस दिन मुझे पता चला कि ये जो योगदान है ये, अ, इसको Gandhian वैल्यूज की तरफ ले जाने की जो नर्मदा के आंदोलन में जो लोग हैं कोर ग्रुप में, उन लोगों के अंदर की जो छटपटाहट है उसको हमने थोड़ा सा स्वरूप अपने योगदान से जितना देने का हमारा संभव हुआ वो दिया है। लेकिन मूलतः उनमें ये जो छटपटाहट है रचना, नया विकल्प देने की, ये बात हुई। और तब याद होगा आपको कि 99 में या 2000 में हमारे यहाँ डोमखेड़ी में हमने एक छोटा जनरेटर बैठाया था पानी का, वो सत्तर हजार रुपया खर्चा हुआ था। तब फिर हमारे यहाँ वो सब सब तीनों झोपड़ियों में वो एक एक एलएसडी का बल्ब जलने लग गया था। तो ये जो विकल्प वाली बात थी ना, वो आपकी सोच में ही थी। ये विकल्प वाली बात तब तक किसी आंदोलन में नहीं है। आप देख लीजिए इतिहास उठा करके कि विकल्प देने वाली बात जो है, क्योंकि व्यवस्था पर ही प्रश्न चिन्ह, नर्मदा ने अगर कुछ किया होगा तो उसने गांधी का जो हिडन एजेंडा 1947 में बंद कर दिया गया था, उसको यानी उसका कवर खोलने का काम नर्मदा ने किया, ऐसा मैं मानता हूँ। मैं जब भी बोलता हूँ तो मैं ये बोलता हूँ कि नर्मदा बचाओ आंदोलन का सबसे बड़ा योगदान है कि आज की शोषणकारी ये जो व्यवस्था है उसको विकल्प देने वाली बात, यानी वही एजेंडा जो रचनात्मक काम का है, गांधी ने जैसे कहा कि रचनात्मक कार्य ही पूर्ण सर्व स्वराज है, वो नर्मदा का और एक बड़ा योगदान है। जैसे मैंने आरएसएस का और महिला का कहा, वैसा ही तीसरा नर्मदा बचाओ आंदोलन का देश को ही नहीं दुनिया को योगदान है। तब तक दुनिया में इस तरह की बातें नहीं होती थी। वो जो वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स में सब बातें रखी ना, अब मेरी नदी की बात मैंने कही, उसमें क्या दम है, लेकिन दीदी ने मुझे कहा, तब तो टाइम चला गया था, मुझे लगता था क्या दीदी इतनी छोटी सी नदी की बात कही, लेकिन दीदी ने हमारे नदी का भी पिटीशन उसमें लगाने को लगा है। तो ये छोटी छोटी बातों की तरफ जो नर्मदा का ध्यान था ना, ये बहुत जरूरी था कि देखो विकल्प है और विकल्प से अधिक लोगों का ये हो सकता है। बाकी बड़ी बातें फिर वो अरुंधति रॉय ने जो किताब लिखी उसमें आई है, या आप लोग कोर्ट में जो देते रहे उसमें आई है, वो तो वो मोर्स के रिपोर्ट में आई है, वो तो उसमें टेक्निकल बातें ज़्यादा है, लेकिन प्रैक्टिकली क्या रचनात्मक काम होता है और उसकी नींव जो है वो क्या है, ये सब उसको डिस्कवर करने का बात जो है ना, वो नर्मदा बचाओ आंदोलन की मानव जाति को ही then है, ऐसा कहने में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन नहीं तो वो बंद हो गया था। वो देखिए, सर्वोदय की मूवमेंट भी एक तरह से केवल संघर्ष की तरफ बढ़ गई थी जयप्रकाश के बाद। यानी जयप्रकाश जी को हम पूरा नहीं समझ पाए। जयप्रकाश जो आप चौहत्तर के बाद का देखते हैं, वही सर्वोदय के लोग भी लेकर भागे हुए हैं अभी तक भी। लेकिन नर्मदा बचाओ आंदोलन में संघर्ष और रचना, संघर्ष और निर्माण, इसकी साथ साथ चाहत नहीं, उसका कृति में भी लाना, ये दूसरे आपको कहाँ देखने को मिलेगा। आप देख लीजिए सिंगूर की लड़ाई, पास्को की लड़ाई, कहीं पर भी देख लीजिए। लड़ाई शांतता प्रिय ढंग से चलाना अलग चीज है लेकिन रचनात्मक काम से चलाना अलग चीज़ है। तो ये जो यूनिकनेस है ना, वो नर्मदा बचाओ आंदोलन का बड़ा योगदान है, ऐसा मुझे लगता है। फिर बाद में तो वो बड़ा एक बिजली घर भी खड़ा हुआ छः सात लाख का, उसका तो बहुत छप कर आया। लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि दुनिया की नज़र में इस चीज़ को ला देना, छोटे बांधों से सिंचाई हो सकती है, छोटी योजनाओं से बिजली बन सकती है, ये केवल टीका का काम नर्मदा ने कभी नहीं किया। यानी केवल उस पर उसको तुच्छ, विरोधियों को तुच्छ रखना, टीका करना, ये काम नहीं किया। तो ये रचना का काम जो हुआ है ना, ये सबसे बड़ा काम वहाँ पर हुआ। फिर हम लोग जेल से बाहर आए, फिर ज्योति भाई अपने घर गए, मैं भी फिर घर पर रहा। तो फिर ये 2000 साल की बात है। फिर 2000 साल के बाद भी हमारे कई कार्यक्रम हुए। वो निमाड़ में रेवा के युवा के कार्यक्रम बहुत सारे हुए। मुकेश तब तक हमारा संयोजक था, वो 99 से जो जुड़ा तो मान लीजिए कि 2000 साल तक वो पूरा समय फुल टाइम रहा, वो एकदम पूरा ट्रेंड हो गया। और उसके साथ इतने युवाओं का जुड़ना और ये सब नर्मदा की बहुत बड़ी कृपा अपने पर है, सब पर। ये कोई व्यक्ति का काम नहीं हो सकता। इसलिए कोई मुझे वो ज्योति भाई ने मुझे कहा तो अनायास ही मेरे मुंह से निकला कि ये सहजता है। और ये देखो, ये नीचे से ही उभरा है। वो किसी एक व्यक्ति को आप Sugan Baranth ने आके अभी बोलने के लिए ठीक है कि मेरे आने के बाद वो बना, लेकिन वो एक निमित्त होता है। एक और ध्यान में रखना चाहिए, आप भी एक्टिविस्ट है, मेधा के बारे में मैं जब बताऊंगा वो है, बोलूंगा आपको मैं खुल करके कि कुछ बातें ऐसी बतानी भी चाहिए कि जिसमें आप लोग कुछ चीजों को नहीं मानते रहे। उसमें एक है कि समय का भी अपना एक गणित होता है। Sugan Baranth का आना और वो युवाओं का समूह बन जाना जो आपने नहीं सोचा था, ये समय की मांग रहती है। तो वो जैसे आंदोलन की गति होती है ना, वैसे समय की भी गति होती है। वो हमको हमको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। गांधी से अगर कुछ सीखना है तो वो है कि हर दस साल के बाद बड़ा आंदोलन किया है। तो दस साल क्या कर रहा था बीच में? और आंदोलन में क्या सतत सतत आंदोलन तो नहीं करता था, किसी तरह से आप प्रकाश में रहे, मीडिया में, ऐसा नहीं था। तो ये जो है ना, वो बात थोड़ी समझ लेने की है कि इसमें कोई व्यक्ति का श्रेय नहीं है, वो समय ही आ गया था और सुगन वहां आ गया निसर्गता, और वो सहजता से हो गया। नहीं तो कोई तय करके आए और संगठन बनाने की कोशिश करे, ऐसा अगर करके देखिए तो वो होगा नहीं, मैं तुमको बोलता हूँ, क्योंकि उसमें तय करके आने में मैं रहता है ना, उस मैं का विसर्जन होना बहुत जरूरी होता है, तब जाकर के ये सब अपने आप बनता है। क्योंकि आप मैं का विसर्जन जब हो जाता है तो आप भी उस अनंत का एक हिस्सा हो जाते हैं, जो अनंत आपसे करवाना चाहता है, वो ऊर्जा करवाना चाहता है। तो वो सब हो गया। फिर वो इस दरमियान कई फॉरेन के लोग आते थे। वो चीन में एक बड़ा बांध बन रहा है, वहां के लोग तो नहीं आ सके थे लेकिन उसकी जानकारी आती थी। लेकिन एक बांध रोक दिया था थाईलैंड में शायद, वो पी से उसका कुछ नाम है, हाँ पाकमून बांध, वो लोग आए थे। एक बार उन्होंने सब्जी बनाई थी, हम तो मैं अपने तो गले नहीं उतरी हो, उबली हुई और सब मिक्स करके, तो लेकिन खा लिया जैसे वैसे, लेकिन अपने लोगों को उसकी आदत नहीं है। तो एक बार उन्होंने भी खाना बनाया था, तो तब ये चार ही रूम थे अपने पास और उसी में सब एडजस्ट करना होता था, और फिर वो सब काम चलता था। नीचे अब मैं, मुझे थोड़ी सफाई की ज़्यादा तो मैं गली भी साफ करता था, तो गली के लोगों में भी एक मेरी बहुत दोस्ती हो गई थी। वो सामने एक मुस्लिम परिवार रहता था, नीचे एक बहन जी रहती थी, उनको बच्चे नहीं थे, वो उनसे भी बहुत दोस्ती हो गई थी। पाखाने भी हम लोग साफ करते थे बहुत, तो उससे भी वो लोग बहुत खुश रहते थे साफ सफाई की वजह से। तो ये सब चलता था। फिर वो बड़वानी शहर के एक सिख भाई थे, नाम तो याद नहीं मुझे उनका, नानक सिंह जी। एक और दूसरे एक पुराने कार्यकर्ता थे, क्या नाम था उनका, वो यादव थे, काशीराम काका शायद, हाँ काशीराम काका। वो लोग भी फिर बीच में थोड़े से डिलमुल गए थे, जैसे वो एक बाफना निसरपुर का डिलमुल गया था। तो फिर 2000 के साल में शायद निसरपुर में एक जन सुनवाई हुई थी, और उसमें क्या हुआ कि वो बाफना आया था और वो कुछ बोला, तो अपने लोग उसके खिलाफ, तो उसकी वो इंडिका गाड़ी नई नई आई थी, तो पीछे से एक ने किसी ने पत्थर मार दिया था, उसकी गाड़ी का कांच फूट गया था, वो भाग गया था। वो एनवीडीए के सब लोग भाग गए थे। बीच बीच में एनवीडीए पर हम मोर्चा ले जाते थे, तो उस पर भी बड़े बड़े कार्यक्रम होते थे। तो लगातार संघर्ष के यात्राएं, कार्यक्रम निमाड़ में चलते ही रहते थे, और गांव-गांव जगह-जगह पर अपने समर्थक भी करते ही रहते थे। तो ऐसा इस तरह से वो 2000 का सत्याग्रह और बाद के सारे कार्यक्रम होते रहे। और ये सब ऐसे ऐसे एक लोग जमा किए जो थे ना नर्मदा ने, कि हर एक सामान्य से सामान्य आदमी का योगदान जो मैंने आपको कहा पहले, वो भी एक उसका विश्लेषण होना चाहिए। ये गांधी के बाद किसी के समय में नहीं हुआ। देखिए विनोबा के समय में हुआ, लेकिन वो अलग तरह से हुआ, लेकिन गांधी के समय में ये हुआ था। आप दुनिया के किसी इतिहास में, मैंने तो बहुत पढ़ा नहीं है, लेकिन ऐसे जो नॉन कंसर्न पीपल भी आपका काम करे। अब जुलवानिया में कोई एसटीडी वाला मुस्लिम आपका काम क्यों करेगा? जुलवानिया तो कभी जिंदगी में उसका कोई संबंध नहीं नर्मदा बचाओ से। या वहां का एक आरएसएस का वाला होटल चलाता है वो राजू भैया, वो आपको क्यों फुकट में चाय पिलाए? लेकिन वो कॉज और आपका चरित्र, नर्मदा के कोर ग्रुप का चरित्र जो है ना, मतलब व्यक्तिगत जीवन, वो सबको, वो जो सिंप्लिसिटी है ना, that carries a weight, and that transparency, that decision making, that simplicity, that involvement of common man, that carries a weight. इसलिए लोग आपसे जुड़े हुए, ऐसा मैं समझता हूँ। फिर वो इसी तरह से 2000 का साल चला। फिर 2000 के साल में एक और क्या, 2000 के सत्याग्रह के समय में आप लोगों के बीच में कुछ मतांतर हो गए थे।
तो बुलिया डाया के घर पर सब लोग बैठे थे और दीदी कुछ कह रही थी, आप थे, श्रीपाद था, आलोक था और सिल्वी थी। लेकिन तब मुझे बाहर से जो लगता था, मुझे वो घटना याद नहीं, आपके क्यों मतांतर थे उस झंझट में मैं पढ़ा नहीं, बाकी निमाड़ के और आदिवासी लोग आपसे क्या इन्वॉल्वमेंट कर रहे थे मालूम नहीं, लेकिन आपके कोर ग्रुप में कुछ मतांतर हुए थे पता चला। जो मीटिंग हुई उसमें मुझे ये तो कुछ भी याद नहीं है कि विषय क्या थे, पर लगभग ऐसा चित्र तब हो गया था कि दीदी एक तरफ और आप चारों एक तरफ, ऐसा विषय था। अब मुझे उसमें के विषय सब्जेक्ट याद नहीं ऐसा था। एनीवे वो घटना आई गई हो गई, उसका कोई बहुत बड़ा महत्व नहीं है, लेकिन वो एक बात याद आ गई तो इसलिए मैंने संदर्भ में आपको बता दिया। फिर ये 2000 का आ, साल हुआ, जल सिंधी में हम थे, वो सत्याग्रह पूरा हुआ, फिर बाद के ये सब कार्यक्रम हुए। फिर मेरे ख्याल से 2000 में ही शायद सिल्वी का भी रोशनपुरा चौराहे पर एक बड़ा उपवास हुआ था, उसी साल हुआ था या उसके बाद हुआ था पता नहीं, क्योंकि तब तक वो लोग मंडलेश्वर में बहुत काम करने लग गए थे और उनका उधर ज़्यादा ध्यान हो गया था, और इधर वो मजदूर और खेडूत मजदूर चेतना संघ ऐसा था। वैसे वो इन अदर सेंस कहेंगे तो वो एक पैरेलल एक्टिविटी उनकी थी, वो उनकी अपनी थी, उसमें सारा डिसीजन उनका होता था। ऐसा मेरे को आभास है, मुझे किसी ने रिपोर्टिंग नहीं किया, किसी ने कहा नहीं, लेकिन मेरा अपना फीलिंग भी शायद होगा वो। I may be wrong in all this sense है, लेकिन वो तो गलत भी हो सकता है, वो क्या वो चल रहा होगा उनका चेत खेड़ित मजदूर चेतना संघ का, क्योंकि उसमें कैलाश आवासा था, एक दूसरा ककराना का एक लड़का था, अब नाम भी याद नहीं मुझे उसका, लेकिन वो एक था, वो सब उसमें काम करते, उनके पैसे उनका मानधन, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं था। यानी नर्मदा बचाओ उससे वो जाता था ऐसा मुझे मालूम नहीं है, क्योंकि ये तो सब मैं मॉनिटरिंग करता था ना पैसे का, तो इस तरह से चलता था और ये सब चलता रहा। 2001 का फिर सत्याग्रह आ गया और फिर ये तय हुआ कि 2001 के सत्याग्रह में तीन जगह फ्रंट खुलेगी, जलसिंधी, डोमखेड़ी और कसरावद। तो कसरावद का फिर मेरे पास है। कुदरत देखो मुझे ऐसे डोमखेड़ी से जलसिंधी और जलसिंधी से कसरावद से बाहर लेके आई, पता नहीं। तो कसरावद का सत्याग्रह मेरी तरफ था, तो वहां फिर बहुत बड़ी पहले सभा हुई और कोई बड़े बड़े ऐसे वो फिल्म वाले लोग, लेखक, ये तो बहुत कितने आते थे। नर्मदा का एक ये भी एक वैशिष्ट्य है, आपको एक देखना पड़ेगा कि पूरी तरह से समाज को बनाने वाले जो लोग रहते हैं ना, जो लेखक होते हैं, कवि होते हैं, चिंतक होते हैं, Narmada is not a mere movement of you know affected people. It was not a movement of issue. It was movement in itself a totality movement, though it started with a dam. ये उसका और एक अलग चरित्र है। नर्मदा के ऐसे कितने रंग आपको मैं बता सकता हूँ। इसलिए हर समय कोई बड़ा लेखक, कोई बड़ा ये आता था, लोग ये कहते हैं कि वो नर्मदा की स्ट्रेटेजी है, लेकिन मुझे लगता है कि वो स्ट्रेटेजी नहीं है। अपनी बात सब समाज को कहना और समाज को अपनी बात पटा देना, ये कोई साधारण काम नहीं है। सिद्धराज जी डड्डा इतनी उम्र में, तब तो मेरे ख्याल से उनकी उम्र 89 वगैरह थी, वो शूलपानेश्वर से चल के आते थे। संजय संघवी के बारे में भी बहुत बताना पड़ेगा आपको, क्योंकि संजय संघवी इतनी बीमारी के बाद इतना दुबला पतला, और वो उसको भी दीदी के साथ आप लोग सब कहीं कहीं जाते थे फॉरेन में, तो वो भी गया हुआ था एक दो बार। केशु काका गया था, वो भी मैंने सुना था। वो कौन सा एक बड़ा राइट लाइवलीहुड अवार्ड मिला था तब। और संजय की मेरी बहुत जमती थी, क्योंकि संजय ने मराठी का बहुत सांस्कृतिक अभ्यास, संगीत का अभ्यास। संजय यानी ऐसा समझ लीजिए कि पूरे हिंदुस्तानी कल्चर का, पाकिस्तान के कल्चर का, दुनिया के बड़े-बड़े लेखकों का एनसाइक्लोपीडिया था। और संजय की सेवा करने में भी बहुत आनंद आता था। संजय के बारे में मैं आपको बताऊं कि मुझे, मैं बहुत भागवान हूं कि अंतिम समय में पंद्रह दिन में संजय के साथ रहा। फिर उसको वो वहां ले जाना था हुआ ना केरल में, तब तक मैं उसके साथ था, तो उसकी सेवा करने का मुझे मौका मिला। लेकिन एक अच्छे, बहुत ही अच्छे दोस्त को खोया। मुझे ऐसा लगता है कि उससे मूवमेंट को संघर्ष और रचना दोनों में संतुलित रखने वाला व्यक्तिमत्व भी हमारे बीच में से गया। मुझे तो मालूम नहीं आप लोगों के बीच में क्या डायलॉग होता होगा, लेकिन मैं अंदाज ऐसे करता हूं कि रचनात्मक कामों के योगदान में उसका कुछ रहा होगा रोल, ऐसा ऐसा मैं अंदाज है मेरा, आई मे बी रॉन्ग, लेकिन हो सकता है। तो संजय का अप्रतिम योगदान सब जगह रहा था। अब 2001 के साल में शायद हम लोगों का फिर दिल्ली में सत्याग्रह हुआ था, और तब मैं आपसे मेरा ज्यादा करीब से संबंध आया। शायद उसी साल वो नेल्सन मंडेला ने वो वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स का रिपोर्ट वो करना था ना, तो हम लोगों को उठा के ले गए। तो आप लोग तो सब ट्रेन से चले गए थे सीधे दिल्ली, वो इसमें क्या बोलते हैं इंदौर की ट्रेन से, लेकिन आप थी ये मुझे पक्का याद है। तो फिर पहले हम लोग सब राजघाट पे चले गए थे। तो मैं और शिवजी मामा है ना, एक ट्रक में पूरा सामान भरे और उसको गादियां बांधी, और ट्रक में वो ठंडी का समय था, यानी जनवरी में शायद वो सत्याग्रह था, भयंकर दिल्ली में ठंड, और उसमें हम लोगों को वहां ले गए थे। तो वो हम बहुत गादियां वगैरह कुछ ले गए थे वहां से। तो वो ट्रक में है ना, गादियों के बीच में हम लोग घुस जाते थे, ऊपर से रस्सी बांधी हुई थी, और ऐसे ट्रक में मैं निमाड़ से दिल्ली तक गया सब सामान लेके शिवजी मामा के साथ। और फिर वहाँ पर गए, वहाँ पर फिर दो दिन रहे और कोई तो भी बड़ा आदमी राजघाट पर आने वाला था। तो हमको सबको उठा के वहाँ डाल दिया, लाल किले के पीछे। और दीदी को जाना था वो इंग्लैंड तो फिर आपके पास सब वो नेतृत्व था उसका, वो सब संचलन करना ऐसा ऐसा। तो पानी नहीं आया था। तो मुझे याद है आप, श्रीपाद और आप सब एकदम सड़क पर वो रास्ता, वो जो रिंग रोड है ना, वो ब्लॉक कर दिया था आपने। फिर तुरंत पानी आया वहाँ पर। तो वो आप सब चलाते थे, तब मैं तो इतना एक्टिव नहीं था उसमें, मैं रसोई में और लोगों में रहता था। वो मंच चलाना दिन भर, वो टोलियाँ भेजना, जो सारा काम था वो नियोजन आपकी तरफ़ था, ऐसा मुझे याद है। शायद वो ठीक से मैं बता रहा हूँ कि नहीं पता नहीं, लेकिन आपको मैं उस, मेरा कहने का मतलब इतना है कि आप उसमें प्रमुख भूमिका में थे, वो जो तब दीदी नहीं थी वहाँ। फिर वो है ना वहाँ का खा खा के वो बहुत दिन रुकना पड़ा था, आठ दस दिन अपने को वहाँ। तो फिर मैंने बहुत सर्दी लगती थी, तो मैं क्या किया, किसी ने मुझे बोला कि यहाँ पर गांधीयन लोगों का कुछ अड्डा है, तो मैं वो राजघाट की गांधी स्मारक निधि में गया, तो गंगा प्रसाद जी वहाँ थे, उनका पोता था, तो उन्होंने पहचान लिया, तो उनके कमरे में मैं घुस गया और मेरे लिए कॉट रिजर्व किया। तो दो तीन दिन मुझे वहाँ बहुत सर्दी से राहत मिली। अब आप लोगों को मैं छोड़कर गया, इसका मन को तो कोसता था, लेकिन मेरा शरीर एकदम ही काम से चला गया। और फिर मैं वो वहाँ पर हम लोग कुछ निमाड़ के लोग थे ना, तो वहाँ एक ढाबे रहते ऐसे वो राजघाट के पास सड़क पर, तो वहाँ कुछ खा लेते थे थोड़ा बहुत, ऐसा करके फिर उधर से अपन लोग रेलवे से आए। मैं तो फिर से उसी ट्रक में आया शिवजी मामा के साथ। तो शिवजी मामा के साथ वो हमेशा से एक रिश्ता बन गया, ट्रक में जाना आना ऐसा। तो वो जो सत्याग्रह हुआ था 2001 में दिल्ली में, उसका भी बहुत इम्पैक्ट था। अब उसके डिटेल तो मुझे याद नहीं है, लेकिन मुझे वो वो याद है आप सड़क पर कैसे दौड़ी थी, वो अभी चित्र मेरे सामने है। फिर दीदी आ गई, फिर वो आप लोगों को सब रिपोर्टिंग की, वो वो जो वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स का रिपोर्ट नेल्सन मंडेला ने खुला किया था उसका, फिर वो सब लोगों को बताया गया। मनसाराम भाई वहाँ पर थे संचलन करने के लिए। फिर वहाँ से हम लोग वापस आ गए और फिर वो 2001 का सत्याग्रह की बात शुरू हुई, जो मैंने आपको कहा, जिसमें रान्या डाया ने मुझे बताया अमू आखा एक स का असली अर्थ क्या है। और फिर सिद्धराज जी डड्डा थे, बाबा मंच पर थे और बहुत बारिश आ गई। इतनी बारिश आ गई तो मंच भी सब भीग गया। फिर बाबा को उठा के ले जाना पड़ा, वो प्लास्टिक पकड़े बाबा पर। फिर सिद्धराज जी भी नीचे आके हमारे बीच में नाचे बारिश में, बहुत गीत गाए हम लोगों ने सब। फिर वो जो टोलियाँ जिधर उधर चली गई और मेरे पास 2001 के सत्याग्रह की ज़िम्मेदारी आ गई। तो यहाँ तक अभी हम रुकते हैं थोड़ा।
आप 98, 99, 2000 तीनों सत्याग्रह जो डूब के डोमखेड़ी में थे क्या? और थे तो कोई एक सत्याग्रह में पुलिस आई ही नहीं थी और पानी काफी बढ़ा था, तो उस समय आप थे क्या? एक वो था और क्या हुआ था अगर आप वहाँ थे तो जरा बताना आप। कोई भी एक, वो मुझे एग्जैक्ट साल याद नहीं है, शायद 99 या 2000 की पानी बहुत बढ़ गया था, लोग ऑलमोस्ट ऐसा था कि अब खत्म हो जाएँगे, पर पुलिस आई ही नहीं और वो एक पूरी घटना हुई थी। उस उस सत्याग्रह में आप थे, उस स्थिति में आप थे क्या? तो अगर वो बता सकते हैं। वन टू, आपने एक रेफरेंस थोड़ा दिया कि 2000 में एक मीटिंग हुई थी डोमखेड़ी में, थोड़ा आपने वो टेंशन का भी बताया था, तो आपने कहा मुझे ज्यादा मालूम नहीं है, फिर भी आपको क्या माहौल था, क्या इश्यूज थे, संगठन के अंदर भी क्या टेंशन्स थे, उसके बारे में कुछ आ, आप आइडिया हो तो दे के फिर अपन 2001 में जा सकते थे। उसका असर, माहौल, क्या इश्यूज, क्या आप एज अ व्यक्ति क्या आ, सोच रहे थे, करना चाह रहे थे, तो उसके बारे में थोड़ा ये दोनों अगर आप बता सकते हैं, क्योंकि वो बहुत क्रूशियल ईयर्स थे 98, 99, टू डूब भी आ रही थी, कोर्ट का भी एक निर्णय का था, बाँध का रुका हुआ काम बहुत साल बाद बढ़ा भी, जल समर्पण जैसा एक बहुत ही गंभीर मुद्दा भी था।
आपने जो अभी पूछा कि एक सत्याग्रह में आ, ऐसा हुआ कि पुलिस आई ही नहीं डोमखेड़ी में, वो 99 का ही सत्याग्रह था, क्योंकि 98 के सत्याग्रह में भी दीदी को वहाँ से उठाया था चिमलखेड़ी से, लेकिन यहाँ तो पानी ही नहीं आया था। यहाँ हमको पानी आया था, बहुत ज्यादा नहीं था, नीचे की झोपड़ी में पूरा आया था। तो ऐसा समझ लीजिए कि हमारे कमर तक इतना पानी हुआ होगा, लेकिन तब उठाया नहीं था। पुलिस आई तभी, लेकिन वो वहाँ आई और वहाँ से दीदी को उठाया और पानी कम हो गया। बल्कि मैं आपको बताऊँ ऐसा कि हम लोगों का समझ, खास करके मेरा समझ तो ऐसा था, मैं लोगों को बोलता था, और निमाड़ के लोगों की क्या है कि दीदी के प्रति भक्ति ज्यादा है, और आदिवासियों की भी, आदिवासी तो बहुत तटस्थता से दीदी को देखते हैं, लेकिन निमाड़ के लोगों की जरा भक्ति वो है भी, वो रणछोड़ संप्रदाय जो है कृष्ण का उसके ही है, तो उनकी भक्ति बहुत है। तो वो उनको बात बहुत, मेरी बात ऐसी हा लगती थी। बच्चे जो थे युवा वो तो हंस देते थे, बाहर के जो थे वो, लेकिन मैं हमेशा कहता कि नर्मदा का दीदी का कुछ रिश्ता तो नहीं है ना, वो लगता है जब भी उसको उठाते हैं पानी कम हो जाता है।
हमको तो पकड़ने का मौका ही नहीं आता। तो दो साल में जो बात हुई थी वो तब 99 के इसमें हुई थी कि यहाँ भी पानी आया था, लेकिन इतना नहीं आया था कि जो स्थिति 2000 में हुई थी, हम जेल में गए तब उतना पानी है। 2000 में तो ऑफिस खाली कर लिया था और वो ऑफिस के झोपड़े में है ना, तो वहां पर भी कम से कम इतना पानी था, घुटने की इतना पानी था ऑफिस के झोपड़े में। उसमें आपका ऑफिस का झोपड़ा अगर याद होगा तो उसमें दो लेयर थे, जिधर दीदी बैठती थी वो, और वो जो बैठता था वो नीचा था थोड़ा, करीब उसमें छह सात इंच का अंतर था, और हम लोग जिधर रहते थे, सामान जिधर था वो ऊंचा था थोड़ा। तो ये ऐसा हुआ उसका। और दूसरा आपने पूछा था कि वो जो मीटिंग हुई उसमें मुझे ये तो कुछ भी याद नहीं है कि विषय क्या थे, पर लगभग ऐसा चित्र तब हो गया था कि दीदी एक तरफ और आप चारों एक तरफ, ऐसा विषय था। और सारे निमाड़ के लोग जो है वो और आदिवासी लोग वो आप सबको एक ही मानते थे और वो मानते थे कि ये मतभेद बहुत छोटे हैं ऐसा, वो उसकी तरफ बहुत ब्रॉडर एस्पेक्ट में देखते थे। मैंने जैसे कहा कि मेरा जो फीलिंग आपके और आलोक सिल्वी के बारे में था, मुझे लगा कि they have some in total about the movement, they have some other strategies in their mind ऐसा। Whereas in your case I was feeling कि in totality you are looking, that is one thing. और सेकेंडली मेरे बोलने में मुझे ऐसा लगता था कि उनके बोलने में ज्यादा जो था वो दीदी की निर्णय प्रक्रिया में जो सामूहिकता होनी चाहिए वो नहीं होने वाला मामला था। वेर एज your stand was, वो तो उसमें थोड़ा जोर आप दे रहे थे, लेकिन आपका कुछ तात्विक मुद्दे थे जो दिल्ली और बाहर से संबंधित थे और उनको उनका भी समर्थन था। तो ये जरा फर्क मुझे थोड़ा स्मरण है, तो वो एक मुझे लगा। मैंने अगर आपकी उस बैठक के संदर्भ में मुझे पूछेंगे तो मैंने दीदी को बाद में, बहुत बाद में अधिक तटस्थता से देखना शुरू किया था। पर्टिकुलरली आपको अगर याद होगा, मुझे याद है कि वो भोपाल में का जो धरना हुआ था पॉलिटेक्निक चौराहा, उसके बाद गांधी भवन में ही आपकी एक मीटिंग होती थी, वो उसको क्या बोलते थे मुझे याद नहीं, लेकिन समन्वय समिति की, और वो आखिरी मीटिंग हुई, बाद में हुई नहीं। तो मेरे ख्याल से उसमें साठ सत्तर लोग थे और दीदी ने और कुछ कहा था, तब समर्पण तो नहीं हुआ था ना, जल समर्पण। तो मैंने बहुत गुस्सा होकर कहा था कि क्या होगा ये सब तुम्हारे इससे, तुम देवी बन जाओगी, माँ तुम मर जाओगी और देवी बन जाओगी ऊपर, और लोग है ना तुमको एक काला ब्लाउज और एक चाय का वो नवस लगा देंगे, मतलब भाई ये इससे ये मेधा देवी खुश होती है, ऐसा ऐसा हो जाएगा। ऐसा मैंने झुंझला कर दीदी को कहा भी था। तो तब से मैं दीदी के कार्य पद्धति को अधिक तटस्थता से देखने लगा। लेकिन और मुझे लगता था कि ये नहीं दीदी को करना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन वो क्या है कि उसका जो इतना व्यापक व्यक्तिमत्व है, इतना उत्तुंग है ना, तो बोलना अच्छा नहीं लगता था। लेकिन मैं उसको कभी मौका लगता था, एक दो बार दीदी के साथ मैंने प्रवास भी किया है बस में, तब ऐसे समय में मैं दीदी को वो बता देता था कि तुम्हारा ये ऐसा नहीं होना चाहिए ऐसा। पर अगर आप मुझे <laughs> पूछेंगे अंदर से तो अभी भी आलोक सिल्वी ने मुझे बुलाया था पिछले साल, मैं गया था, वो हाई कोर्ट का कुछ निकाल हुआ तो बड़ा मेला हुआ था। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो वो व्यापकता में संघर्ष को नहीं देखते, जैसे रचनात्मक काम की बात, तो रचना और संघर्ष के बारे में मुझे ऐसा लगता है कि वो केवल संघर्ष और संघर्ष को लेकर चलने वाले। ऐसे ही मुझे दीदी के बारे में भी लगता था कि दीदी को रचना का ये जो हम काम कर रहे हैं, ये कम से कम दीदी ने अपने नजदीक के कार्यकर्ताओं पर आ, कहना चाहिए कि उनको तुमको ये पालना पड़ेगा। जैसे मुझे लगता था कि मोहन भाई के यहाँ, सीताराम काका के यहाँ, जगन्नाथ काका के यहाँ, आशीष के यहाँ, ऐसे सब जो नजदीक के कार्यकर्ता थे ना, उनके घर में से तो कोलगेट पाउडर जानी चाहिए थी। लेकिन मैंने वो कभी बोला नहीं आपको कि ये थोड़ा तो भी जिस व्यवस्था के विरुद्ध हम लड़ रहे हैं उसका कुछ तो हमें दिखना चाहिए। अब अगर मैं बोल दिया होगा तो नहीं तो मुझे याद जो आता है वो कि स्ट्रेटेजी को लेकर वो मतभेद थे, इतना मुझे लगता है। और एक मैंने जैसा देखा कि रणनीति बनाते समय आप लोगों में काफी चर्चाएं होती थी। मैंने ये भी देखा है नजदीक से कि every common grass root worker has a say in strategy, that was also unique. तो वो घस करके, जिसको बोलता है ना, अच्छी तरह से घस के रणनीति आप लोगों की बनी हुई थी, इसलिए उसमें मुझे स्ट्रेटेजी में कोई बहुत बड़ा ये नहीं दिखता है। हाँ, कार्य उस वो स्ट्रेटेजी की कार्य पद्धति जो है ना, वो कार्य पद्धति के कारण जरूर थोड़ा सेटबैक बैठा होगा, वो मैं ना नहीं कह सकता, लेकिन वो बैठा होगा ही, ऐसा मेरा मेरा अभी भी समझ है। क्योंकि दीदी की कार्य पद्धति जो थी वो कार्य पद्धति स्ट्रेटेजी के तहत थोड़ी सी डिफरेंट जाने जाती थी, थोड़ी थोड़ी, ऐसा मुझे लगता है कुछ हद तक। और वो कार्य पद्धति के कारण थोड़ा सा, ऐसा बोलते हैं ना मराठी में एक कहावत है, अग अग म्हशी मला कुठे नेशी, यानी भैंस खींच के ले जाती है किसी को, ऐसा वो कहावत है। लेकिन वो इतना वो व्यापक दीदी का एक व्यक्तिमत्व भी है ना, इसलिए बहुत लोग बोलते नहीं थे। लेकिन थोड़ी सी कार्य पद्धति में मुझे ऐसा लगता है कि उसका असर थोड़ा सा आंदोलन पर हुआ ही होगा, नहीं होगा ऐसा हम नहीं बोल सकते। उसका विश्लेषण अगर आप करेंगे अब बाद में तो आ, किस तरह से उसको रखा जाएगा कि फिर उस आंदोलन को और आगे अधिक विकल्प की तरफ क्यों नहीं गया। जैसे मुझे याद है कि गोई नदी के बारे में तो सीधे सीधे कह दिया था दिग्विजय सिंह सरकार ने, चैलेंज दे दिया था कि आप गोई में करके दिखाइए आपकी तरह का सिंचन व्यवस्था, लेकिन हम लोग नहीं कर पाए, तो वहां तक हम क्यों नहीं पहुंचे? तो मुझे ऐसा लगता है कि उसके लिए जो अवकाश चाहिए ना, वहां हमारी एक गलती ये होती है कि हमने सतत प्रश्न को जागृत रखने से ही वो जागृत रहता है, ये माना हुआ था। रचना के इर्द गिर्द भी लोग जागृत रह सकते हैं। अगर आंदोलन चाहता तो उस समय शायद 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 मीडिया को भी कन्वर्ट कर सकता था, क्योंकि मीडिया तो अक्सर लड़ाई वाली बात ज्यादा चाहता था, रचना की बात को उतना तुक नहीं देता था, लेकिन उसको देना पड़ता अगर हम ये कर लेते। और एक जो आप लोगों की जो रण, मैंने मीडिया में, प्रेस में व्यापक लोगों को जुड़ने वाली रणनीति जो थी ना, उसके तहत अगर हम गोई का काम पूरा करके दिखा देते तो शायद दुनिया में हमारा बहुत बड़ा नाम भी हो जाता। लेकिन उसके लिए एक टीम बाहर निकालना बहुत जरूरी था और आपकी कोर टीम में से उसमें जाने वाला कोई नहीं था। और मेरे जैसा कार्यकर्ता और दो चार सशक्त कार्यकर्ता जिसको है, जिसको बोलते हैं ना ब्रेन थिंक टैंक, ऐसे भी उसमें चाहिए थे, वो हम नहीं जुड़ा सके। अगर वो जुड़ा लेते उस समय तो गोई का काम एक अलग टीम खड़ी कर सकती थी। ये शायद हमारी वो हम उसको भूल तो नहीं कहेंगे, लेकिन वो हमें थोड़ी खामी तो हमारी रही है, ऐसा मैं उसको देखता हूँ जहां तक रणनीति का सवाल है। तीसरा, अपने एक तो फंडिंग के बारे में, एक ये रणनीति के बारे में मेरा विश्लेषण पूछा था, और तीसरा क्या पूछा था आपने, याद आएगा तो थोड़ा बंद कर देते हैं तब तक। अब हम 2001 के सत्याग्रह की तरफ चलेंगे। 2001 के सत्याग्रह में कोई बड़ी हस्तियां आई थी, अब मुझे नाम याद नहीं है, और शायद मुझे याद है कि महेंद्र भाई भी थे। महेंद्र भाई बहुत मजाकिया किस्म के आदमी थे और नर्मदा बचाओ आंदोलन को शुरू से समर्थन देने वाला वो आदमी था। फिर मंच से भाषण हुए सब लोगों के, बाबा का भाषण हुआ, दीदी का भाषण हुआ, आलोक का भी भाषण हुआ, और कोई कोई थे। मैंने आपको गुजरात की तरफ का और समर्थकों का और दिल्ली का, हमारे को जो सुनने को आता था वो यही था कि आप लोग बाहर का पूरा मोर्चा संभाले हुए थे, यही मुझे सुनने को आता था, और इसलिए आपकी यहाँ अनुपस्थिति रहती थी। और आलोक सिल्वी का तो वो, दीदी का तो वो भी काम चलता था, वो खेडूत मजदूर का, और उनका मंडलेश्वर में भी काम चलता था, उनका समय उधर भी ज्यादा जाता था, तो ये भी एक कारण था। मुझे हमेशा मतलब चर्चाओं में विषय जब भी होता था ना तो ये श्रीपाद के काम का जो बोझ है वहाँ का, उस पर बड़ा लोग मराठी में बोलते कौतुक करने, कि वो एक इतनी ही इम्पोर्टेंट लड़ाई भाई उधर संभाले जा रही है सब। और गुजरात में जो तान तनाव आपको झेलना पड़ता था उसकी भी चर्चा चलती थी आपके बारे में। तो ये सब मैंने ये देखा कि अधिकतर लोग हैं ना वो सब पॉजिटिव ही थिंकिंग वाले नर्मदा में थे, क्योंकि इसका एक कारण ये भी होगा मुझे जो लग रहा है वो, it has its own culture. केवल व्यवस्था को, इस व्यवस्था के चक्र को उलटना है और इसके लिए विकल्प ये है। ये शुरू से एम्बाइब होते रहा आपके यहाँ, ये भी एक कारण होगा। फिर वो सब लोगों के भाषण हुए तो आपको याद होगा बाबा के आश्रम के पूर्व की तरफ बाम्बू लगे हुए ना, वहां पर हम लोग बैठे हुए थे और सब युवा लोग थे, और तब तक तो रेवा के युवा बहुत सशक्त हो गए थे। तो वहां पर हमने कुछ कार्यक्रम, गाना ये वो सब करते थे हम सब लोग। फिर वो सभा उसके बाद समाप्त हुई और फिर दूसरे दिन से मुझे वो संभालना था, तो मेरा रहना तब बाबा के वो कुटिया में रहा उस दिन। फिर ये आए निमाड़ के लोग और उन्होंने वो कुटिया बना दी, तो वो कुटिया बन गई तुरंत, फिर मैं वहाँ शिफ्ट हो गया। लेकिन 2001 में पानी आया नहीं। वहाँ से जो कुटिया में जब मैं बैठता था तो मैंने पूरा जो पैटर्न था ना वो डोमखेड़ी का चालू रखा था, प्रार्थना करना, न्यूज़ पढ़ना। एक और बात नर्मदा में देखा मैंने कि छोटे से छोटे संसाधनों से अधिक एक्सपोज होना, मतलब एक्सपोज करना चीजों को। जैसे डोमखेड़ी के सत्याग्रह में भी हम लोग एक ऐसी साड़ी लगा देते थे और सारी प्रेस कटिंग उस साड़ी में लगा देते थे, लेकिन पानी नहीं आता था इसलिए सत्याग्रही बहुत नहीं आते थे। तो सत्याग्रह चला, लेकिन उस दरमियान कुछ प्रेस वाले आए थे, मेरे बहुत सारे इंटरव्यू छपे थे, फिल्में भी बहुत आई थी। अगर ऐसा पूछे तो नर्मदा से बाहर सहजता से इतने आ गए कि वहां का भान ही नहीं रहा। तो नर्मदा मूवमेंट में से बाहर निकलना अपने आप में किसी बड़े मोह को छोड़ना है, क्योंकि इतना प्रसिद्धि जो होती है दुनिया भर में, वो सतत पुलिस के साथ संघर्ष वाली बात, वो सतत अखबारों में नाम आना, मीडिया में आना, वो भी एक प्रकार का मोह बन सकता है आदमी को। लेकिन वहां से निकलना इतना सहज हो गया। तो वो क्यों हुआ वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इस तरह से सत्याग्रह का वो कार्यक्रम चला। मेरा काम ऐसा रहता था, दोपहर में मैं रोज भोजन के बाद तीन बजे बाबा के पास जाना और तीन से पांच बजे तक बाबा को सारा रिपोर्टिंग करना होता। तो Baba Amte ने अपने जीवन के कई ऐसे पन्ने मेरे पास खोले थे जो कहीं उन्होंने कहे नहीं है। मेरे पास डायरी में लिखे हुए मैं लिख लेता था।
अब उसका अपने मुंह से कहना ठीक नहीं, लेकिन अंत में बाबा ने इतना ही कहा कि यूजुअली मैं किसी आदमी को इतने नज़दीक नहीं करता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि आपके साथ मेरा एक फोटो निकालना चाहिए। ऐसा थोड़ा सा इतिहास, थोड़ी वर्तमान समकालीन प्रश्नों पर चर्चा, जो मेरा रिपोर्टिंग होता था पूरा सत्याग्रह का, वो भी मैं आकर के बाबा को बताना, इस तरह का वो पूरा चलता रहा। अब इस दरमियान वहां पर के युवा जो थे वो लेकिन आते थे रेगुलर, पाँच दस पाँच दस लोग रहते थे शिविर में, ज्यादा नहीं। हालांकि सरिया तो ऐसी लगी थी कि रोज पचास लोग रहना चाहिए, पर वो उतना नहीं होता था। कभी कभी उसमें ऐसे दिन आए थे जब पानी थोड़ा बढ़ा था, बहुत नहीं मामूली, तो लोग संख्या में आ गए थे पर्याप्त। सत्याग्रह में एक बात मैं आपको बताना भूल गया। क्या हुआ था कि कसरावद डूब में आ, आ रहा है, इसके लिए वो गिनते हैं ना कहाँ तक डूबेगा क्या नहीं, उसको नापती बोलते। तो नापती करने के लिए लोग आए थे। तो कसरावद गांव में उस समय फूट हो गई। कुछ लोग चाहते थे नापती करवाना और कुछ लोग चाहते थे नहीं करवाना, लेकिन ज्यादा लोग कसरावद के उस पक्ष में थे कि नापती होनी चाहिए, अभी कहाँ मुआवजा ले रहे हैं, लेकिन आंदोलन के लोग तो इसके खिलाफ थे। तो आशीष और वो गब्बू और ये सब आ गए रेवा के युवा के लोग, और वो नापती करने को अफसर आया तो एक घर में वो घुसा नापती लेने को, तो उसको घेराव कर लिया और उसको बहुत सवाल जवाब करने लग गए, तू तू मैं मैं हो गई। और शायद पकड़ा, मैं तो था ही वहां, तो हाथ पकड़ा खाली तो चिल्लाए। तो बाहर जो लोग उसके सपोर्ट में थे ना, उनके वो बहुत हंगामा करने लग गए, उनके और उनके बीच में मारा पीटी तक आ गया। वो हमको भी घेराव किया, फिर मैंने कैसे वैसे बीच बचाव किया तो किसी ने मुझे कहा कि आप निकल जाइए यहाँ से, और मुझे पकड़ के बाहर निकाल दिया। मैंने सबको कहा चलो चलो यहाँ से, क्यों झंझट बढ़ा रहे हो, ये हमको वो नापती कर रहे हैं ना, तो जिनको चाहिए वो करेंगे, नहीं करना है उनको नहीं करेंगे। तो ऑप्शन आपका खुला है, जब मुआवजा लेने का समय आएगा तब देख सकते हैं, लेकिन अभी ये करना और इस तरह से आपस में फूट करना मुझे नहीं अच्छा लग रहा था कि उनके साथ बैठ करके संवाद हो सकता था, पहले गांव वालों के साथ, उनके साथ संवाद में हमारी कमी है, इसीलिए ये स्थिति आई है, ऐसा मुझे लग रहा था। लेकिन इतना हंगामा हो गया तो आपको क्या बताऊं, एकदम कि एक दूसरे की जान पर तुल गए थे लोग। और उसमें फिर आंदोलनकारी तो वो जो नहीं नापती नहीं कराने देने वाले थे उनकी तरफ से थे, तो आंदोलनकारी और कैलाश भाई, इब्राहिम भाई, इस्माइल भाई, ये और थोड़े से लोग एक तरफ और ज्यादातर लोग उस तरफ। तो उधर के लोगों में जरा पहलवान लोग ज्यादा थे, तो जरा इतनी मारा मारी तक आ गई थी हाली कि हाथ भी चल गए दो, दो चार लोग। फिर वो जैसे वैसे मिटाया गांव के बुजुर्गों ने। लेकिन क्या होता है जनरली ऐसी घटना के बाद तटस्थता से विचार करने की ताकत आदमी खो बैठता है।
तो इसलिए मेरे समझाने का कोई बहुत फ़ायदा हुआ नहीं। फिर ये बात बाबा तक गई, वो उधर वाले लोग भी बाबा के पास आए, इधर वाले भी लोग आए। फिर बाबा ने समझाया तो दोनों पक्ष आ गए थे, सामने सामने बैठे थे। बाबा के सामने भी बहुत तू तू मैं हुई। उनका ये कहना था कि आप बात कर कीजिए, आप विरोध करके और आपने जो उसको दरवाज़ा बंद करके अंदर ले लिया अफसर को, ये क्या, ये ठीक नहीं किया, ऐसा उनका कहना था। और ये लोगों का मानना था कि वो ऐसे मानने वाले ही नहीं है, एनवीडीए वाले मालूम नहीं तुमको कितने करप्टेड और कितने खराब होते हैं, यहाँ से जाने के बाद क्या कागज़ तैयार करेंगे क्या नहीं करेंगे कुछ बता नहीं सकते। तो ऐसा था। लेकिन वो फिर समझा दिया दोनों को कि आपस में नहीं लड़ना, तो बात बंद हो गई। तो ये घटना हुई थी, वो मैं बताने के आपको भूल गया था। लेकिन बाद में उस पर आ, कोई बहस बहुत हुई हो, चर्चा हुई हो, ऐसा नहीं है। इट बिकेम एन इवेंट. और फिर उसके बाद तो थोड़े दिन से सत्याग्रह भी समाप्त हो गया। फिर उस दरमियान रेवा के युवा ने भी कुछ कार्यक्रम बड़वानी में किया था। तो इस तरह से वो सत्याग्रह हुआ। फिर दीदी वहाँ पर समापन के लिए आई थी। तो दीदी समापन के लिए आई, फिर वहाँ समापन का कार्यक्रम हुआ। तो दादा को भी, Baba Amte को भी शाल और श्रीफल दिया और मुझे भी दिया। तो मैं बहुत, मुझे बहुत बुरा लगा कि ये तो अपने घर के आदमी का सत्याग्रह है, इसका मतलब मैं अभी भी बाहर का हूँ। बाबा ने भी अपने भाषण में नाराज़गी व्यक्त की, है ना, कि महाराष्ट्र में क्या होता है, नारळ देने ऐसा एक शब्द प्रयोग है, यानी अब आप जाइए ऐसा। तो ऐसा भी प्रसंग उस दिन हुआ था, पर वो गया है, उसका कोई बहुत महत्व नहीं था। लेकिन बाबा पर उसके बाद तो चले ही गए उस सत्याग्रह के बाद। फिर मैं भी घर पर आ गया वो अक्टूबर के बाद। तो घर पर आया मैं और फिर वो नर्मदा जो छूटी वो छूटी गई। फिर उसके बाद सम्मेलन हुआ नासिक का, सर्वोदय का, और फिर मैं महाराष्ट्र का अध्यक्ष हो गया और इधर रह गया। वैसे मैंने तय करके नर्मदा छोड़ा है ऐसा नहीं है, लेकिन अंतिम दिनों में मेरे सामने एक प्रश्न जरूर निर्माण हुआ था, उसकी मुझे आपके साथ चर्चा करनी चाहिए। वो ऐसा था कि मेरे हाथ में एक पत्र आ गया था कार्यालय में। यूजुअली मैं कार्यालय के पत्रवार में ध्यान नहीं देता था। उसमें गुजरात इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स वो कुछ है ना ऐसा एक, उनकी तरफ से एक पत्र आया हुआ था कि 107 मीटर पर बाँध बंद होना चाहिए, इस, इस पर चर्चा होनी चाहिए। नहीं, ये मुझे बाबा ने बताया। और एक पत्र आया था उनकी तरफ से, उसमें इसका उल्लेख नहीं था 107 मीटर का, लेकिन आप लोगों को बुलाया था वहाँ कि आप आकर के अपनी बात रखिए। तो जो पत्र का जवाब गया था वो भी वहाँ मैंने देखा, उसमें लिखा था कि आप लोग बायस है, इसलिए आपके साथ बात नहीं हो सकती, किसी दूसरे मंच से ये बात होनी कराइए। तो मुझे लगा कि ऐसे कैसे हो सकता है, कितना भी विरोधी आदमी हो उससे तो बात होनी ही चाहिए।
बस वो बात हो गई मेरे मन में, पर मैंने उसको छोड़ दिया। बाद में जब एक बार कभी तो भी बात हुई ज्योति भाई के साथ या सिद्धराज जी के साथ, मुझे याद नहीं है, तब उन्होंने मुझे कहा कि ये जो चल रहा है ये हम भले ही सत्याग्रह कहे, ये सत्याग्रह नहीं है, तो पैसिव रेजिस्टेंस है। सत्याग्रह एक अलग चीज है, क्योंकि मन में विरोधक के प्रति ममता भाव होना बहुत जरूरी है। तब मेरे समझ में आया कि Narmada Satyagraha was in other sense it was not a true in its form a true Satyagraha. पर वो सत्याग्रह में तो गांधी ने ये माना है ना कि बिल्कुल विरोधक के प्रति ममत्व भाव होना चाहिए, वो वहां नहीं था। अब ये एक शायद कारण हो कि जमुना बेन ने, मैं ऐसा समझता हूँ कि भाई ने मुझे वहां से सहजता से निकाल लिया, तो फिर मैं बाहर आ गया और फिर जाना हुआ नहीं। और वैसे भी बाद में सत्याग्रह जिस तरह से चला था और पानी आया था, समर्पण की बात चले गई थी, तो इसलिए बहुत कुछ था नहीं, तो मुझे किसी ने बुलाया भी नहीं और मैं गया भी नहीं। बुलाने की अपेक्षा तो नहीं थी, लेकिन या मुझे लगा नहीं कि अब जाना चाहिए ऐसा खुद को अंदर से। इतना सहज था वो छूटना कि पत्ता जैसे सूख जाता है डाली से निकल जाता है ना अपने आप, ऐसे था वो। लेकिन मेरा रिश्ता बहुत बना हुआ है ना, एक तो जीवनशालाओं के कारण और आदिवासियों के ट्रीटमेंट के कारण और निमाड़ के घर घर से मेरा रिश्ता, तो ये सब हुआ था। फिर उसके बाद मैंने सोचा कि तब हमारे वो अध्यक्ष जो थे महाराष्ट्र सर्वोदय मंडल एकदम से इतना ठंडा हो गया था बाई के जाने के बाद, तो हमारे महाराष्ट्र प्रांत का सर्वोदय समाज सम्मेलन हमने कर दिया और जहां सौ डेढ़ सौ की उपस्थिति होने वाली थी वहां साढ़े पांच सौ की उपस्थिति हुई। वो सम्मेलन बहुत सक्सेसफुल हुआ। तो वो सहज ही अध्यक्ष पद की माला मेरे गले में पड़ गई। वो अप्रैल 2002 की बात है। फिर तो नर्मदा से और भी कम हो गया था संबंध, लेकिन मेरा लगाव उतना ही था और वहां के लोग भी ट्रीटमेंट के लिए आते आते थे, यानी रिश्ता तो बना हुआ था, मैं सिर्फ जो फुल्ली एक्टिव था वो नहीं था। I was not totally cut off, I was fully involve but not in struggle on humanitarian level and in रचनात्मक काम इधर ही इन्वॉल्व था। और आदिवासियों के क्षेत्र में uh, मेरा काम जो था वो स्कूल का चालू ही था। तो ये सब संपर्क था। फिर वहाँ बहुत हीमोग्लोबिन कम होता है, थोड़ा कुपोषण होता है, तो सब लोगों को ले जाना, महिलाओं के खास करके बड़े बड़े ऑपरेशन मालेगांव में हमने बहुत सारे कराए। तो ये सब नर्मदा का हुआ। लेकिन नर्मदा से जो फायदे हुए टोटल इन टोटल, उसमें हमको भी प्रसिद्धि बहुत मिली, लोग बहुत जानने लग गए, समझने लग गए और सर्वोदय का भी नाम बढ़ गया। ये सब हुआ। लेकिन उससे कुछ नुकसान भी हुए हैं। उसमें खास करके जो नुकसान हुआ वो ये है कि ये जो पैसे आते आते थे ना, तो इस पैसे में क्या था कि साठ हजार रुपया हमको ऑफिस खर्च के लिए साल का मिलता था मालेगांव के। तो एक आदत ऐसी लग गई, मैं बहुत कठोर परीक्षण करता हूँ तो क्योंकि क्या हो गया था कि जो घर घर से हमारा रिश्ता था ना वो बंद हो गया। अब आप लोग आते हैं, कोई बड़े लोग आते तो सीधा टिफिन आ जाता था होटल से। वो टाटा का ऐसा था कि जो पैसा जिस मद में लिया उसी मद में खर्चा करना चाहिए। तो थोड़ी सी अभाव में आदमी जितना वो होता है ना, सुविधा आने से आदमी थोड़ा शिथिल हो जाता है। वो शिथिलता आ गई हमारे लोक समिति के यूनिट में, और उसके कारण नर्मदा ही मुख्य विषय हो गया। तो हमारा राष्ट्र सेवा दल का काम और सर्वोदय का जो युवाओं को भर्ती करने का ट्रेनिंग का काम था ना, उस पर बहुत असर हो गया। लोकल सवालों को लेकर का संघर्ष का काम वो भी थोड़ा ढीला हो गया है। तो ये थोड़ा नुकसान भी हुआ है नर्मदा के कारण, नहीं हुआ ऐसा नहीं है। तो इस तरह से थोड़ा काम भी मालेगांव का सीमित हो गया। फिर वो जीवनशाला का जो काम देखने का ट्रस्ट बनाया था, फिर बाद में वो धुलिया वालों की तरफ दीदी ने सौंप दिया, तो हमने भी कहा चलो झंझट मिटी। पहले जो ट्रस्ट था उसमें मैं भी ट्रस्टी में मेरा नाम था, ज्योति भाई का था, बाद में क्यों उसमें मेरा नाम नहीं रहा। तो अभी मुझे थोड़ा सा तो मन में लगा कि ऐसा क्यों हुआ होगा, पर फिर मैंने छोड़ दिया कि चलो ईश्वर की इच्छा होगी और हमको वो ज्यादा रजोगुणी बनने से बचा रहा होगा, नहीं तो उसी मोह में अटक जाते। तो मैं भी उससे बाहर आ गया। तो शामभाऊ और वो सब संभालते हैं, और फिर संजय जोशी उसमें ट्रस्टी है, वो आना जाना रहता है। तो आपको बता रहा था कि अभी तक भी हमारे यहाँ नर्मदा के बच्चे हैं और उनकी होली करना, उनको अलग अलग ट्रेनिंग देना। अब मैं जब भी जाता हूँ उनसे बात करता हूँ, उनको समझाता हूँ और उनको बहुत बोलता हूँ कि तुम्हारे में पैर छूना नहीं है, तुम क्यों पैर छूते हो? अपने को तो हाथ मिलाना चाहिए, जिंदाबाद कहना चाहिए, अपनी परंपरा मत छोड़ो, तुम हिंदू मत बनो, तुम्हारी कितनी ऊंची परंपरा है, ये सब समझाता हूँ। और रचनात्मक काम में भी अभी भी आकर के अभी कुछ शिविर तय हुए हैं हमारे वहाँ। मुकेश फिर बाद में उसने वो छोड़ा, फिर और एक कोई बना था प्रीति या दीपा कोई संयोजक बना था रेवा के युवा का, उन्होंने भी काफी काम बाद में चालू रखा। फिर वो रेवा के युवा का काम भी थोड़ा धीरे धीरे कम हो गया और फिर जो भी वहां से चला गया तो फिर मेरा भी संपर्क जरा वैसे कम ही हो गया, यानी दैनंदिन संपर्क नहीं है, लेकिन मेरा तो आज भी जीवन संपर्क है। उसमें मेरा मेडिकल प्रोफेशन होना, हमारे अस्पताल का होना, वो बच्चों का यहाँ सीखना, इसका भी एक प्रमुख रोल है। तो वो मानवीय रिश्ते जो बने हुए हैं और मुझे वो नाम ध्यान में रखने की, रिश्ते ध्यान में रखने की जो आदत है, उसके कारण अभी भी संपर्क बना हुआ है। अब इसके बाद अगर आपको कुछ सवाल हो तो आप मुझे पूछिए, लेकिन मुझे लगता है कि मैंने बहुत सारी बातें कह दी है, कुछ बातें छूट गई होगी तो मैं बाद में बता सकता हूँ।
लेकिन समर्थक समूह जो थे ना, उसमें मैं आंदोलन पर तटस्थता से लिखने वाले लोग, सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला आ गया तो हमारे अरुण ठाकुर ने एक लेख लिखा था कि नर्मदा के कार्यकर्ताओं को भी फिर से सोचना चाहिए। तटस्थता से लिखा था कि इसको हम कैसे रोक पाएँगे आज की विचार, आज की इस विकास की धारणा को, उसके बारे में आपको सोचना ही होगा। जिस तरीके से हम जा रहे हैं उस तरीके से नहीं रोक पाएँगे। ये तब उसने लिखा था, मुझे अभी अच्छा याद है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा किसी ने लिखा तो उसके बाद वो लगभग आपके आंदोलन से कटी गए और उसके पहले तक वो आपका बहुत पक्का समर्थक था और दोस्ती बनी रही नर्मदा से, लेकिन वो रिश्ता नहीं रहा नर्मदा बचाओ आंदोलन की तरफ से उनके साथ जो था वो। तो ये जो है ना कि समर्थक समूहों का बहुत ज्यादा स्ट्रेटेजी में रोल नहीं था, सिवा धुलिया के लोगों को छोड़ दिया जाए तो। मालेगांव का तो स्ट्रेटेजी में कोई रोल ही नहीं था। मालेगांव का सारा रोल जो था वो व्यवस्था का ही था और जो कुछ भी था वो रचना का था। पूना के कुछ इंटेलेक्चुअल ग्रुप में आपके स्ट्रेटेजी के बारे में चर्चा होती थी, वो सुनीति से मैं या ऐसा कहीं कहीं से मुझे फीडबैक मिलता था, लेकिन फिर भी उनका कही हुई बात और नर्मदा बचाओ आंदोलन ने सोची हुई बात, इसमें अगर फर्क आता था तो बात तो वही घसीट के उधर चली जाती थी जिधर नर्मदा बचाओ या मेधा पाटकर सोचते थे। ऐसी मेरी चर्चाएं साधना से भी हुई है और भी एक दो लोगों से हुई है, नहीं हुई है ऐसा नहीं है। और मैं सुनीति के साथ इतनी नहीं, लेकिन इस बारे में साधना के साथ होती कि साधना भी बहुत तटस्थता से देखती थी। फिर मदद तो सब करते ही थे, लेकिन जैसे अरुण ठाकुर नासिक में था, साधना यहाँ थी, ऐसे कुछ लोग थे जो तटस्थता से देखते थे। इसलिए सपोर्ट ग्रुप का प्लानिंग और स्ट्रेटेजी में कोई बहुत रोल नर्मदा बचाओ आंदोलन में इफेक्टिव हस्तक्षेप या परिणामकारक हस्तक्षेप या इफेक्टिव रोल रहा हो, ऐसा नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि वो जो समन्वय समिति, क्या बोले आप, उसकी मीटिंग में भी जो कहा जाता था वो शायद इसीलिए बंद हो गया होगा कि सुन तो सबकी लेते थे आप लोग, लेकिन करते तो जो आपको करना, मतलब वो नर्मदा बचाओ को जो करना था वही होता था। तो इसलिए हम लोग भी अब इतनी बड़ी लड़ाई है तो जो लोग बाहर से देखने वाले, हम लोग ऐसी चीजों को छोड़ भी देते थे। जैसे आप इस बारे में अगर देखोगे तो थोड़ा भूदान मूवमेंट को देखना पड़ेगा आपको। विनोबा के समय में जो भूदान मूवमेंट चली, इतनी तेज मूवमेंट चली थी कि 48 लाख एकड़, क्या कोई बोलते हैं 65 लाख एकड़ ज़मीन दान में मिली। गाँव के गाँव, ज़िले के ज़िले भूदान हो रहे, राज्य जी भूदान हो गए, राज्य ग्रामदान घोषित हो गए। वो इतनी तेज़ी से सब चल रहा था ना विनोबा का तो पीछे जो कार्यकर्ता करने वाले थे ना, उनकी समझ नहीं बनी थी। इसलिए आंकड़े इंपॉर्टेंट हो गए। कितना एकड़ लैंड मिली, कितना वो हुआ, कितना बंटवारा हुआ। आज सब सवाल मुझे फेस, मैं अध्यक्ष हुआ हूँ और ये पिछले 25 साल में सब सवाल खड़े हो गए भूदान के। इसलिए वो एक आंधी थी। वैसे नर्मदा भी एक आंधी थी। तो ये इस आंधी में है ना, समय नहीं मिलता है आदमी को वो सोचने के लिए। तो ऐसे समय में कार्यकर्ताओं को जो तैयार करने के लिए स्पेस चाहिए ना, वो हम लोग नहीं देते हैं। अब इस तरफ़ जब पूरा सर्वोदय समाज पूरा खींचा गया विनोबा के पीछे, और उस समय ही रचनात्मक कार्यक्रम के पैर काट रही थी ब्यूरोक्रेसी, जैसे केवीआईसी हो गई, या सरकार में भी आरक्षण नहीं रहना ग्रामोद्योगों के इसके लिए, और धीरे धीरे वो मूलोद्योगी नई शिक्षण पद्धति बंद हो गई 1956 तक। ये सब हुआ तो इसके खिलाफ हम किधर ध्यान दे रहे थे, क्योंकि हम सब तो भूदान में लगे हुए थे। ये मेरा आकलन है। अभी जब मैं सोचता हूँ आज हमारा फेल्योर, सर्वोदय मूवमेंट के फेल्योर की जब सोचता हूँ कि रचनात्मक कार्यक्रम की तरफ़ हमारा दुर्लक्ष्य क्यों हुआ होगा। अहिंसा का आंदोलन एक कदम आगे बढ़ा, इसमें कोई शंका नहीं विनोबा के समय में कि एक आंदोलन जब आंधी के जैसा चलता है तो उसकी मूलभूत कई बातें छूटते जाती है, उसकी तरफ़ ध्यान नहीं होता। तो ये तुलना आपकी विनोबा के उस आंधी से हो सकती है आपके नर्मदा के ग्रुप की। आप अपनी आंधी को कहीं रोकना भी सीखना चाहिए, या उसमें एक थोड़ी ऐसी पोजीशन आनी चाहिए कि जिसमें बाकी कार्यकर्ताओं का बौद्धिक भरण पोषण हो, अगले आपके आगे जो है उनका, उसके लिए अवकाश चाहिए, रचनात्मक काम के लिए अवकाश चाहिए। ये सब जो है ना, ये इस बड़े काम के दरमियान नहीं होता है। आप देख लीजिए जेपी मूवमेंट का भी, जेपी तो चले गए, लेकिन हम संघर्ष का ही मुद्दा लेकर अभी तक दौड़ते रहे। हमने रचनात्मक काम की तरफ़ बहुत दुर्लक्ष्य कर दिया, क्योंकि वो एक आंधी आ गई थी बीच में, इंदिरा वो गांधी के कृत्यों को विरोध करने की। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब गांधी को देखते हैं तो उसके बाद विनोबा का टप्पा, जेपी का टप्पा और नर्मदा बचाओ, देशव्यापी मूवमेंट जो है और जिसने कॉमन आदमी को इन्वॉल्व किया है, इसका जब तो मैं तुलना में देखता हूँ तो नेता की गति और बीच के सेकंड रैंक के कार्यकर्ता, बीच के कार्यकर्ता, छोटे कार्यकर्ता, इनकी गति, समर्थक समूहों की गति और समय की गति, इसका जो बैलेंस रखा जाना चाहिए ना, वो टूटता है। तो मैं तो उसको ऐसे लेता हूँ कि ये प्रकृति का ही है, ऐसा समझ के उसको छोड़ देता हूँ। लेकिन अगर कोई आदमी इसको नहीं मानने वाला हो और या उसको कहेंगे एथिस्ट हो या बहुत ही तर्क से चलने वाला हो, तो वो तो नेतृत्व को दोष देगा। तो अगर वो जो रचनात्मक काम का हमसे छूटा हुआ बात थी, वो बिल्कुल बैलेंस की तरह साथ चलती भूदान में भी और इसमें भी। हालाँकि बोलने में उनके थी, कुछ हद तक कृति में भी थी, जेपी के और उनके नहीं थी, ऐसा नहीं है। लेकिन ये ऐसा होता है कि it is no similar type of failure when I see Narmada Bachao Andolan. अब देखेंगे कि बाबा ने कही हुई कितनी बातें विनोबा की कही हुई, ये आपके यहाँ तो दिखी, जैसे सामान्य लोगों से दान लेना, हर एक की इन्वॉल्वमेंट होना, समय दान, बुद्धि दान और तपस्या दान, जो जो भी दान बाबा ने कहे वो सब आपके यहाँ तो थे। लेकिन हमने पुराने आंदोलनों से कुछ सीख लेने वाली जो बात थी ना, वो मुझे लगता है कि वो छूटी है हमारी। हमने दूसरे आंदोलनों का विश्लेषण दो दो पांच पांच दिन बैठ के करते और फिर अपने आंदोलन की स्ट्रेटेजी बनाते तो शायद हम पर ये बारी नहीं आती। ऐसा एक तो मुझे लगता है। और मुझे एक बात और लगती है कि अगर इतना व्यापक समर्थन संस्कृति और कला के क्षेत्र में से आप लोग निकाल पाए जो यूनिक था देश भर से, तो आप ऐसे कार्यकर्ताओं को क्यों नहीं निकाल पाए जो रचना के काम में पूरा आपकी तरफ से तैयार हो जाते? वो आपका नहीं कर पाए आप लोग। मतलब एक तो ये बात, और दूसरी जो बात मुझे लगती है ना कि निमाड़ ये अधिकतर भक्ति मार्ग ही रहा है, तो वहां अभ्यास करना ये बात वहां चलती ही नहीं थी कि अपने को बांध के बारे में, इसके बारे में अभ्यास करते रहना चाहिए। और बाकी जो बातें थी निमाड़ में से जो लोकल इश्यू की बातें, तो उसको लेकर के भी बहुत कार्यकर्ताओं में समझ अच्छी बनी थी, लेकिन उसको लेकर के कुछ कार्यक्रम हुए हैं ऐसा तो नहीं हुआ था। कुछ महिला दिवस को लेकर कार्यक्रम जरूर होते थे, कुछ बहुराष्ट्रीय कंपनियों के जैसे नमक वाला कार्यक्रम हुआ था। तो ऐसे जितना आप नर्मदा बचाओ को संभव था उतना उसने किया था, लेकिन शांति के समय में अधिक कर सकते थे भी या नहीं वो मैं नहीं बता सकता हूँ। मेरा वो तब मैं था भी नहीं आप लोगों के बीच में, इसलिए। लेकिन गोई का चैलेंज ले लेना चाहिए था ऐसा मुझे लगता है। और मुझे निश्चित लगता है कि तब सरकार अगर पूरा पैसा भी देने को तैयार थी तो किसी न किसी ताकतवर सर्वोदय वालों को, इंजीनियरों को, लेकिन उसकी तरफ हम लोगों ने कभी ध्यान नहीं दिया, ऐसा मुझे लगता है।
मेरी तरफ से अगर पूछोगे मुझे व्यक्तिगत, तो समय की गति और आंदोलन की गति, इसका संतुलन बैठाना जो है ना, वो यानी इस आंदोलन के कोर ग्रुप के कार्यकर्ताओं के दिमाग में नहीं था। उनके दिमाग में आंदोलन की गति थी कि हम एक मर्यादा में ही अपने जीवन में काम कर सकते हैं। इसका जो भान है ना, वो ला देने वाला कोई व्यक्तिमत्व हमारे बीच में बाहर से भी नहीं आया और इस उम्र में आप लोगों से वो अपेक्षा भी नहीं की जा सकती थी और उस तरह से सोच भी विकसित आंदोलन में नहीं थी। ये मुझे सब कहना है रचनात्मक और पुनर्वास के कार्यक्रमों के बारे में। बाकी का तो फिर ठीक ही है। और अब मुझे लगता है कि और अधिक कहने की जरूरत नहीं। एक बात मैं भूल रहा हूँ कि बरगी बांध में भी लड़ाई चालू थी। वहाँ पे वो राजकुमार और वो लोग थे, तवा बांध के भी लोग आते थे, लेकिन बाद में हम लोग, मुझे लगता है कि हरसूद का वो जो इंदिरा सागर वो जो बन रहा है उसकी तरफ हम लोग मतलब इतना वहाँ कार्यक्रम नहीं चले अपने। मंडलेश्वर तक गए थे आलोक और सिल्वी और वो, और बरगी में राजकुमार की टीम थी, लेकिन वहाँ फिर रिसोर्सेज की वहाँ बड़ी तंगी रहती थी। यहाँ जितनी प्रचुरता थी रिसोर्सेज की उतनी वहाँ नहीं थी। इस वजह से भी वहाँ का सत्याग्रह इतना सफल नहीं हुआ। हालांकि वो तो मुद्दा ऐसा था कि उसको आज भी भुनाया जा सकता है कि बांध बनाया कब और आज तक कितनी सिंचाई। It was so clear you know कि उसको अगर हम अधिक थोड़ा भी तुक दे देते तो पूरा संसार ये समझ जाता कि बड़े बांध कितने फैल गए। और फिर ये इंदिरा सागर और वो बीच में मंडलेश्वर और ये तो होता ही नहीं। यानी उस पर तो सोचने, उसको जितना अधिक हमको हाईलाइट करना चाहिए था वो नहीं हुआ हमसे, ये भी हमको मानना चाहिए। आज तक भी वो बांध वैसे ही पड़ा हुआ है। तो मुझे लगता है कि उसकी तरफ बहुत ज्यादा ध्यान देना जरूरी था, तो वो संघर्ष भी थोड़ा सा हमारा पीछे ही छूट गया। वैसे हम मदद तो करते थे उनको इस रिसोर्सेस में से, लेकिन मुझे एकदम साफ दिखता है कि उनको बहुत रिसोर्सेज की तंगी रहती थी। राजकुमार भाई, ताकतवर लड़ाई थी वहां पर। मुझे ऐसा लगता है कि उस लड़ाई की तरफ हम हम ध्यान देने में बहुत कमजोर साबित हुए, ऐसा मुझे अभी भी लगता है। तो ये मुझे कहना था। फिर बाकी तो बांधों की लड़ाइयाँ जो देश भर में चल रही थी, उन्होंने आपको जोड़ा, अपने विदेशी बांधों की लड़ाइयों को जोड़ा। वैसे पॉजिटिव तो आपके बारे में बहुत है, उसके बारे में कोई दो राय नहीं है। एक रिश्ता आपने देश देश के विस्थापितों का बना दिया और सरकार के सामने बहुत सच्चाई लाई आंदोलन ने, वो बात अलग है। लेकिन हमारे अपने नर्मदा पर का जो फेल्यूर सरकार का था, उसको जितना हम भुना सकते थे उतना भुनाने की बजाय हम ज्यादा सरदार सरोवर में अटके थे कि क्या, ऐसा भी अभी समय तो उसकी वो तय करेगा। हम कौन होते हैं, हम तो बहुत छोटे लोग हैं।
डॉक्टर साहब, आपने एक वो बाबा का जाने, आप उसी समय सत्याग्रह में काफी बाबा के साथ रहे वहाँ, उसके बाद बाबा वो साल के बाद ही गए शायद,
हम साथ में ही निकले ना दोनों, और बाबा साथ में
तो वो थोड़ा बाबा का घाटी में आना एक बहुत बड़ी एक इवेंट थी और जाना भी, तो क्या कारण थे? आप बहुत करीबी वहाँ उस समय रहे तो बाबा के भी जाने के, ये बता सकते हैं?
निकले। मुझे जो बाबा ने बताया था, बाबा तो नहीं रहे हैं इसलिए वो मेरे और बाबा के बीच में ही था और लिखा हुआ भी कहीं नहीं है और कोई बीच में था ही नहीं। लेकिन जो वास्तविकता थी वो ये है कि बाबा सत्याग्रह की जो भूमिका है वो और कार्य पद्धति, इससे बाबा थोड़े-थोड़े दूर होते जा रहे थे, ऐसा उनको खुद को लग रहा था कि उनकी इन्वॉल्वमेंट उतनी नहीं है, ये एक उनको कारण लगने लग गया था। दूसरा, वो मैंने आपको कहा कि वो परांजपे का आया था 107 वाला, वो भी बात नहीं हुई। ये गुजरात का जो पत्र आया था मैंने कहा उसकी भी बात नहीं हुई। बाबा से तो उसकी बात भी नहीं हुई थी और सीधे ही पत्र चला गया था आपके यहाँ से। और वो, वो गुजरात कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के लोग बाबा को आकर मिले थे, ये भी बात मैं आपको बता दूं, वो भी आकर बाबा को मिले थे। तो इसलिए बाबा के मन में ये लगा कि ये लोग स्ट्रेटेजी बनाते हैं और मतलब बाबा ने बोलकर भी बताया कि बहुत सारी बातों में उनके और आपके बीच में एक फासला बढ़ा हुआ था। आपके से मेरा मतलब है नर्मदा बचाओ के बीच में, वो उनको महसूस होता था, may not be from the other side, लेकिन उनको खुद को ये बहुत महसूस होता था कि ये फासला बढ़ रहा है। और उनके मन में एक भावना ऐसी हो गई थी कि मेरा जो उपयोग, उपयोग हो रहा है, उपयोग तो व्यक्ति का नहीं हो सकता ना, उसकी मदद हो सकती है। तो ऐसी भावना उनके मन में बढ़ गई थी। और दूसरा, उनके परिवार की तरफ से भी बहुत ये था कि आप इधर आ जाइए, तो वो केवल बाबा के हेल्थ का कारण नहीं था, लेकिन ये भी कारण था कि उनके भी तो आपस में चर्चा होती होगी। और वो जब तटस्थता से देखते थे तो आप लोगों का मतलब नर्मदा बचाओ जिस तरफ बढ़ रहा था, तो वो अपने जो मूल भूमिका थी नर्मदा को बचाने की, उस भूमिका से थोड़ा सा और आगे चला गया था, अधिक व्यापक होने के इसमें। और शायद उसके कारण, जैसा मैंने आपको अरुण ठाकुर का और ये साधना से बात होती थी वो सब कहा था, तो उस बारे में उनकी भी भूमिका उस तरह की थी कि ये थोड़ा सा अलग हो रहा है कुछ तो भी, बहुत अधिक व्यापक हो रहा है, तो पता नहीं ये लड़ाई को म्हणजे मराठीत ज्याला म्हणतात ना टोक येणे लढाईला, लड़ाई को एक शार्पनेस आना संघर्ष को, उसमें ये लोग कम हो रहे हैं और फिर इसके कारण फिर इश्यूज को लाना पड़ता है ऐसा ऐसा। एक तो ये भी महाराष्ट्र में बहुत विषय चलता रहा है कि आंदोलन कम पड़ने के लिए ऐसे लोगों को बुलाया जाता है फिल्म इंडस्ट्री के और इनके उनके, ऐसी भी चर्चाएं चलती थी। ये सबका परिणाम उधर होता था और उनके अपने भी कुछ वहाँ बहुत कॉम्प्लिकेशन चलते थे। फोन पर बाबा जब बात करते थे तो मैं वहीं रहता था, वो भी एक कारण था। हेल्थ का कारण तो बहुत सबऑर्डिनेट था, यहाँ की यहाँ की खाई एक कारण था। ये सब बहुत रोजाना ही ये बातों पर लगभग ऐसा समझ लीजिए ना कि दो चार दिन के बाद कुछ ना कुछ फोन आता था तो बाबा के मेरे से सब बात होती ही थी ऐसे, तो इसलिए बाबा चले गए। और ये बात सही है कि बाबा के जाने से लोगों के मन का वो जो एक रहता है ना, एक नैतिक दबाव बड़ा आदमी रहने से जो रहता है, तो वो कम हुआ, ये बात एकदम सही है। और लोगों को एक आदमी वहाँ बैठे रहना जिसको मेरे को याद है कि शायद उस समय में दिग्विजय सिंह भी मिलने आए थे बाबा से, तो उसी सत्याग्रह के दरमियान। तो ये सब जो संवाद बनाने का एक पुल जो बीच में था ना, राजकीय नेतृत्व से संवाद बनाने का, वो पुल टूट ही गया लगभग, ऐसा मुझे लगता है, वो बाबा के जाने के कारण। तो ये थोड़ी बात हुई, इतना मुझे याद है, बाकी नहीं मुझे कुछ याद है। मैं बचपन तो मुझे बहुत याद नहीं है, करीब चौथी कक्षा से थोड़ा थोड़ा याद है, उसके पहले का मुझे कुछ भी याद नहीं। चौथी कक्षा से इसलिए कि तब से मैं पाठशाला में जाना और स्कूल में जाना दोनों अलग अलग चीजें। पाठशाला मतलब जहाँ जैन धर्म का प्रशिक्षण होता है। वैसे मेरी माँ जो कहती है कि मेरा जन्म जिस दिन हुआ उस दिन गांधी जी की हत्या हुई थी और गांव में तब वो।